साथियों नमस्ते। तो आज हम प्रश्नावली 8.3 के प्रश्न करेंगे और ये प्रश्नावली आपको तभी समझ में आएगी जब आपको इस चैप्टर के ये जितने भी फॉर्मूले हैं वो याद होंगे। तो सबसे पहले आपको ये फॉर्मूले याद करने हैं, फिर उसके बाद ये प्रश्नावली करनी है। तो देखो यहाँ पर जो हमारा पहला प्रश्न है वो है त्रिकोणमितीय अनुपातों साइन ए, सेक ए और टेन ए को कॉट ए के पदों में व्यक्त कीजिए। यानी ये जो हमें त्रिकोणमितीय अनुपात दिए हैं साइन ए, सेक ए और टेन ए, इन सभी को मुझे किसमें बदलना है, कॉट ए में बदलना है। तो चलो सबसे पहले हम इस साइन ए को बदलते हैं। तो देखो यहाँ हमें क्या करना है, ये जो हमें साइन ए दिया है इसको मुझे बदलना है कॉट ए में। तो इसके लिए आपको ये जो फॉर्मूले दिए हैं इसमें देखो कॉट कहाँ कहाँ दिखाई दे रहा है। तो देखो सबसे पहले तो कॉट हमें दिखाई दे रहा है यहाँ पर, तो ये किसके सूत्र में आ रहा है, ये आ रहा है टेन ए बराबर एक बटा कॉट ए, है ना। तो ये हमारे काम का नहीं है क्योंकि यहाँ पर हमें क्या दिया है, साइन दिया है, तो इसको छोड़ो। और देखो कॉट कहाँ दिखाई दे रहा है, तो देखो और हमें कॉट यहाँ पर दिखाई दे रहा है, है ना। तो ये जो कॉट है इसके, इसमें और क्या आ रहा है, इसमें कॉसेक आ रहा है, है ना। और ये जो कॉसेक है वो साइन में भी आ रहा है, देखो साइन में यहाँ पर भी ये कॉसेक आ रहा है। तो हम एक काम करते हैं, पहले इस साइन ए के सूत्र की मदद से इसको इसमें बदल देते हैं, फिर जब इसको इसमें बदल देंगे तो फिर यहाँ से हम कॉट लेके आ जाएंगे। तो सबसे पहले मैं साइन ए को क्या लिख सकता हूँ, साइन ए बराबर होता है एक बटा कॉसेक ए। तो इस साइन को मैं लिख सकता हूँ साइन ए बराबर एक बटा कॉसेक ए। ये कैसे लिखा, तो ये फॉर्मूला है इसलिए हमने इसको ऐसे लिखा। अब यहाँ पर देखो ये कॉसेक ए है और यहाँ पर भी ये कॉसेक ए है, लेकिन यहाँ पर देखो यहाँ वर्ग है और यहाँ वर्ग नहीं है। एक बार मैं इस सूत्र को लिख देता हूँ। सूत्र क्या है देखो, one plus cot square A बराबर कॉसेक स्क्वायर ए, और मुझे क्या चाहिए, कॉसेक ए चाहिए। तो हम एक काम करते हैं कि यहाँ पर जो ये वर्ग है इसको बराबर के इस साइड में भेज देते हैं। तो वर्ग बराबर के जब इधर जाएगा तो वो किस में बदल जाएगा, वर्ग मूल में बदल जाएगा। तो यहाँ से वर्ग हमने क्या करा, उधर भेज दिया, तो ये बन गया वर्ग मूल, है ना। तो कॉसेक ए की जगह अब हम क्या लिख सक-, लिख सकते हैं, वर्गमूल one plus cot square A, क्योंकि ये हमारा एक नया सूत्र बन गया, है ना। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, कॉसेक ए की जगह यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, बराबर वन अपॉन कॉसेक ए की जगह यहाँ से ये वर्ग उधर चला गया तो ये बन गया वर्गमूल one plus cot square A. तो हमने साइन ए को किस में बदल दिया, कॉट में बदल दिया, और ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
अब हमें क्या करना है, ये जो दूसरा त्रिकोणमितीय अनुपात है सेक ए, इसको भी हमें कॉट में बदलना है। तो यहाँ पर देखो फॉर्मूले सेक कहाँ कहाँ दिखाई देता है, तो देखो यहाँ पर एक सेक ए है लेकिन ये कॉस ए है, तो इससे हमारा कोई लिंक नहीं हो रहा क्योंकि हमें कॉट से लिंक करना है। तो ऊपर वाले फॉर्मूले देखो, यहाँ पर सेक है और यहाँ पर टेन है, और देखो यहाँ नीचे टेन को हम किस में बदल सकते हैं, कॉट में बदल सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर मैं ये सेक इस, इस सूत्र की सहायता से मैं इसको पहले टेन में बदलूंगा और जब टेन में बदल जाएगा तो इसको मैं कॉट में भी बदल सकता हूँ। यानी अब हमें क्या दिया है, अब हमें सेक दिया है। तो देखो यहाँ पर हमें क्या दिया, सेक ए दिया है, और इसको मुझे किस में बदलना है, इसको मुझे बदलना है वर्ग में, है ना। और यहाँ मुझे वर्ग चाहिए, तो हम एक काम करते हैं, क्या सेक ए को मैं ऐसे नहीं लिख सकता कि एक बार वर्ग मूल ले लूँ और यहाँ पर सेक का वर्ग भी कर दूँ, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी संख्या, मान लो ये कोई संख्या है, इसका मैं अगर वर्ग करता हूँ, ठीक है, और इसके ऊपर वर्गमूल लगा देता हूँ, तो इस वर्ग से ये वर्गमूल कट जाएगा और हमारा उत्तर क्या आएगा, ए आएगा। बात समझ में आ गई? वर्ग से वर्गमूल कट जाएगा और हमारा उत्तर ए आ जाएगा। यानी इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ। आ गई बात समझ में? अब देखो ये बन गया सेक स्क्वायर ए, है ना। तो सेक स्क्वायर ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, one plus tan square A लिख सकता हूँ। तो अब इस सेक स्क्वायर ए की जगह मैं लिख सकता हूँ, यहाँ पर इसकी जगह, इसकी जगह बराबर में ये पूरा इसके बराबर है, तो इसकी जगह ये पूरा मैं लिख सकता हूँ, यानी कि one plus tan square A मैं लिख सकता हूँ। लेकिन मुझे इसको किस में बदलना है, कॉट में बदलना है। तो देखो यहाँ नीचे एक सूत्र दे रखा है कि टेन ए की जगह मैं वन प्लस कॉट ए लिख सकता हूँ, लेकिन देखो यहाँ पर टेन ए नहीं है, यहाँ है टेन ए का वर्ग। तो देखो इसका मतलब समझ लो, टेन ए का जो वर्ग होता है इसको हम लिख सकते हैं टेन ए और इसके ऊपर वर्ग, ठीक है। फिर टेन ए को बदलेंगे तो ये बदल जाएगा tan A one upon cot A में और ऊपर वर्ग होगा, तो एक का वर्ग करेंगे तो एक ही आएगा, कॉट ए का वर्ग करेंगे तो ये कॉट स्क्वायर ए हो जाएगा। यानी इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, वन बट्टा कॉट स्क्वायर ए लिख सकता हूँ, ठीक है। तो चलो इसकी जगह हम दूसरा फॉर्मूला लगा देते हैं। तो यहाँ पर देखो ये जो है one plus tan square A यानी टेन ए है, तो इसको हम वन अपॉन कॉट ए लिख सकते हैं, और क्योंकि यहाँ वर्ग है तो यहाँ वर्ग करेंगे तो यहाँ भी वर्ग हो जाएगा, यानी यहाँ पर टेन स्क्वायर ए की जगह one upon cot square A में लिख सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखो हमें लसप भी लेना पड़ेगा, और लसप हमें कैसे लेना है, तो देखो हमने सीखा है कि अगर एक बट्टा ए प्लस एक बट्टा बी हो तो इनका लसप कैसे लेना, तो यहाँ ए और बी का गुणा करा दो, नीचे लिख दो, फिर इनका क्रॉस गुणा करा दो, बी का ए से गुणा बी, ए का एक से गुणा ए। तो इस प्रकार से हमें क्या लेना है, एलसीएम भी लेना है। तो चलो अब इसका हम एलसीएम ले लेते हैं।
तो देखो हमें क्या मिलेगा, रूट तो हमारे पास है ही, और यहाँ पर हम एक की जगह एक बटा एक भी लिख सकते हैं। तो कॉट स्क्वायर ए का एक से गुणा कराएंगे तो कॉट स्क्वायर ए ही मिलेगा। अब तिरछा गुणा कराएंगे तो कॉट स्क्वायर ए का एक से गुणा, तो एक का किसी भी से गुणा करो तो हमें वही मिलता है, प्लस एक का एक से गुणा एक। अब देखो यहाँ पर नीचे हमारा क्या है, कॉट स्क्वायर ए है, है ना, और इस पूरे के ऊपर वर्गमूल है। तो यहाँ पर जो नीचे संख्या है वो हमारी अकेली संख्या है, तो अकेली संख्या होने के कारण यहाँ से हम वर्ग से वर्गमूल कैंसिल कर सकते हैं, यानी कुल मिला के नीचे से हमारा वर्गमूल हट जाएगा। तो अब ये वर्गमूल कहाँ है, ऊपर की तरफ है, यानी कि कॉट स्क्वायर ए प्लस एक बट्टा नीचे आपका क्या आ गया, कॉट ए आ गया। कॉट ए क्यों आया, क्योंकि इस वर्ग से ये वर्गमूल हट गया, यानी नीचे से हमारा वर्ग वर्ग हट, वर्गमूल हट गया है ना, क्योंकि वर्ग ने वर्गमूल को हटा दिया, तो उत्तर आया कॉट ए। और यही हमारा क्या है, सेक ए का आंसर है, यानी हमने सेक ए को कॉट के पदों में बदल दिया। फिर हमें देखो टेन ए को भी कॉट ए में बदलना है, तो ये तो सिंपल हमारा सूत्र दिया है कि टेन ए क्या होता है, वन अपॉन कॉट ए होता है। तो ये तो ऑटोमेटिक कॉट में बदल गया, यानी यहाँ पर ये सीधा हो जाएगी जो टेन ए होता है इसको हम वन अपॉन कॉट ए लिख सकते हैं। ठीक है, ये तो सीधा फॉर्मूला है अपना। तो इस प्रकार से आपको ये पहला प्रश्न करना है, यानी कि हमने साइन ए का, साइन ए को कॉट में बदल दिया, फिर दूसरा नंबर सेक ए को भी हमने कॉट में बदल दिया, और तीसरा नंबर टेन ए को भी हमने कॉट में बदल दिया। अब आपको क्या करना है, इसके नीचे ये वाला स्टेप लिखना है, ठीक है, फिर आपको इसके नीचे ये वाला स्टेप लिखना है। मेरे पास यहाँ जगह नहीं है इसलिए मैंने इसको साइड में लिखा है। प्रश्न दो है, कोण ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक ए के पदों में लिखिए। तो हम जानते हैं कि किसी भी कोण के कितने अनुपात होते हैं, टोटल छः अनुपात होते हैं। पहला होता है साइन ए, ए का मतलब कोण है ना, साइन ए। दूसरा होता है कॉस ए, तीसरा होता है टेन ए, चौथा होता है साइन का उल्टा यानी कि कॉसेक ए, पांचवा होता है कॉस का उल्टा यानी कि सेक ए, और छठा होता है टेन का उल्टा यानी कि कॉट ए। ठीक है, तो यहाँ पर इन सभी को हमें किस में बदलना है, सेक ए में बदलना है। तो सेक ए तो पहले से सेक में होता है, तो इसको अब हटा दो, यानी हमें साइन ए को सेक में बदलना है, कॉस को सेक में बदलना है, टेन को सेक में बदलना है और कॉट को भी सेक में बदलना है, है ना। तो हम सबसे पहले किसको बदलेंगे, साइन को बदलेंगे। तो चलो इस प्रश्न को कैसे करना है वो समझो। यहाँ पर सबसे पहले हमें साइन जो है, साइन ए, इसको सेक के पदों में बदलना है। तो सबसे पहले अब सूत्र देखो, सेक आपको कहाँ दिखाई देता है। देखो एक तो हमें सेक कहाँ दिखाई दिया, इस सूत्र में दिखाई दिया, है ना। दूसरा हमें सेक कहाँ दिखाई दिया, इस फॉर्मूले में दिखाई दिया। तो ये फॉर्मूला तो हमारे काम का नहीं है क्योंकि यहाँ पर टेन आ रहा है और टेन से हमारा साइन का कोई लिंक नहीं है। तो अब देखो यहाँ पर ये जो सेक है वो कॉस में दिया है और ये जो कॉस है वो पहले वाले सूत्र में साइन के साथ दिख रहा है, है ना। तो एक तो ये फॉर्मूला और दूसरा हमारा ये वाला फॉर्मूला, इन दोनों फॉर्मूले की सहायता से हम साइन ए को सेक में बदलेंगे। तो देखो यहाँ पर साइन ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो ये जो हमारा पहला सूत्र है इसको देखो, यहाँ हमारा सूत्र क्या है, यहाँ सूत्र है sine square A plus cos square A बराबर एक, और मुझे चाहिए साइन ए, तो मुझे क्या करना है, यहाँ बराबर के इस साइड में साइन को रखना है, बाकी सबको उधर भेजना है। तो साइन स्क्वायर ए यही रहेगा बराबर और एक अपनी जगह पर, ये कॉस स्क्वायर ए उधर गया तो ये हो गया माइनस का कॉस स्क्वायर ए, लेकिन मुझे तो साइन ए चाहिए, तो ये जो वर्ग है इसको हम बराबर के उधर भेजेंगे तो ये वर्ग मूल बन जाएगा। तो साइन ए मुझे क्या मिल गया, साइन ए मुझे मिल गया वर्गमूल one minus cos square A, यानी साइन ए की जगह मैं ये लिख सकता हूँ। और ये चीज़ मैंने कहाँ से लाई, तो इस फॉर्मूले से लाई, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर सीधा क्या करूँगा, साइन ए की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन ए की जगह मैं लिख सकता हूँ, यहाँ पर देखो one minus cos square A, ये हमने लिख दिया सूत्र से one minus cos square A, है ना। फिर ये वर्ग उधर गया तो ये बन गया वर्ग मूल। तो ये पहली चीज़ तो आपको पता चल गई। अब मुझे इसको किस में बदलना है, सेक में बदलना है। तो ये देखो कॉस आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, तो कॉस को मैं क्या लिख सकता हूँ, वन बट्टा सेक ए लिख सकता हूँ, लेकिन इसके ऊपर वर्ग है तो इसके ऊपर भी वर्ग आ जाएगा, है ना। तो ये हो गया रूट वन माइनस, और कॉस ए को मैं लिख सकता हूँ वन बट्टे सेक ए। अब इसके ऊपर वर्ग है तो यहाँ भी वर्ग आएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अगर आपको समझ में आता है तो आपको जल्दी से लाइक करते जाना है, लाइक में आपको किसी भी प्रकार की कंजूसी नहीं करनी है, ठीक है। अब देखो ये बट्टे वाली संख्या है तो इसका हमें एलसीएम लेना पड़ेगा, और एलसीएम हमें कैसे लिख लेना है, तो यहाँ एक की जगह मैं एक बट्टा एक लिख सकता हूँ। तो यहाँ देखो क्या हुआ, यहाँ लसप कैसे लेना है, इस एक का सेक स्क्वायर ए से गुणा करेंगे तो आएगा सेक स्क्वायर ए, फिर तिरछा गुणा करेंगे तो सेक स्क्वायर ए का एक से गुणा, ऊपर आ गया सेक स्क्वायर ए माइनस एक का एक से गुणा आ गया एक, ठीक है। अब देखो यहाँ पर वर्ग है और ऊपर वर्गमूल है, तो नीचे अकेली संख्या है, तो इस अकेली संख्या में से हम वर्ग और वर्गमूल को हटा सकते हैं, यानी वर्ग से वर्गमूल हट जाएगा। तो अब ये वर्गमूल कहाँ बचा, ऊपर बचा केवल, ठीक है। तो ऊपर बन गया हमारा सेक स्क्वायर ए माइनस एक बट्टा नीचे क्या आ गया, नीचे आ गया सेक ए, क्या आ गया, सेक ए। तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। हमने साइन को सेक के पदों में बदल दिया, अब हम कॉस को सेक के पदों में बदलेंगे। अब देखो दूसरा अनुपात हमारा है कॉस ए और इसको हमें सेक ए में बदलना है। तो देखो यहाँ सीधा फॉर्मूला दिया है कि कॉस ए बराबर होता है एक बटा सेक ए के, तो ये तो सीधा सीधा आपका सेक में बदल गया है ना। चलो अब अगला जो अनुपात है हमारा वो है टेन ए, और इस टेन ए को मुझे सेक में बदलना है। तो यहाँ पर देखो ये हो गया टेन और यहाँ हो गया सेक, तो ये तो हमें सीधा सीधा फॉर्मूला दे रखा है। तो इस फॉर्मूले की मदद से यहाँ पर टेन ए की सहायता से हम सेक में बदल देंगे, यानी कि हमारा फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए के, है ना। तो हम क्या करेंगे, बराबर के इस साइड में टेन को रखेंगे, बाकी सबको उधर भेजेंगे। तो यहाँ पर देखो ये एक उधर चला जाएगा, तो यहाँ पर क्या रहेगा, यहाँ पर टेन स्क्वायर ए रहेगा। पहले से उधर बराबर में सेक स्क्वायर ए है, ये एक उधर जाएगा तो प्लस का माइनस एक हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो यहाँ पर वर्ग नहीं है तो इस वर्ग को भी हम उधर भेजेंगे, तो ये वर्ग उधर जाएगा तो वर्गमूल बनेगा। तो टेन ए हमें क्या मिल गया, वर्ग उधर गया तो वर्गमूल हो गया, और वर्गमूल में आ जाएगा सेक स्क्वायर ए माइनस एक। तो टेन ए को मैं ये लिख सकता हूँ, है ना। तो यहाँ पर सीधा इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ वर्गमूल सेक स्क्वायर ए माइनस एक। अब ये चीज़ कहाँ से आई, तो ये चीज़ मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन कर दी है, है ना। तो इसको आप क्या करना, कॉपी के साइड में इसको लिख सकते हो, ठीक है, ताकि आप जब भी इसको पढ़ो तो आपको ये समझ में आ जाए कि ये स्टेप कैसे आया, तो ये स्टेप यहाँ से आया, ठीक है। फिर अगला त्रिकोणमितीय अनुपात हमारा क्या है, तो अगला टेन के बाद आता है कॉसेक ए, और कॉसेक को हमें किसमें बदलना है, सेक में बदलना है। तो यहाँ पर देखो फॉर्मूले, फॉर्मूले आप देखो, यहाँ पर एक तो सेक ए यहाँ आ रहा है, लेकिन ये कॉस ए है। दूसरी चीज़ यहाँ पर देखो हमें कॉसेक दिया है, तो ये कॉसेक है और यहाँ पर क्या आ रहा है, कॉट आ रहा है। तो क्या कॉट को हम सेक में बदल सकते हैं? तो ऐसा हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं है। तो अब यहाँ हमें तीन सूत्रों का प्रयोग करना पड़ेगा। सबसे पहले देखो यहाँ पर ये सूत्र कॉसेक ए यहाँ पर लिखा है, लेकिन इसमें क्या आ रहा है, कॉट आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, कॉट को टेन में बदलेंगे। टेन में क्यों बदलेंगे, क्योंकि इसके पास सेक है। बात समझ में आई। और कॉट को हम टेन में बदलने के लिए इस फॉर्मूले का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कॉट भी है टेन भी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना, हमें यहाँ पर सेक स्क्वायर ए लाना पड़ेगा, ठीक है। और सेक स्क्वायर ए लाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्योंकि ये अकेला है तो इसको मुझे वर्ग करना है, मुझे इसको किसमें बदलना है, वर्ग में बदलना है। तो अगर मुझे इसको स्क्वायर करना है तो इसके ऊपर मुझे क्या लाना पड़ेगा, वर्गमूल लाना पड़ेगा। ऐसा हम लिख सकते हैं क्योंकि वर्ग से वर्गमूल कटेगा और वापस हमें क्या मिल जाएगा, कॉस ए मिल जाएगा। अब यहाँ पर कॉस स्क्वायर ए लाने से फायदा क्या हुआ, तो फायदा हमें ये हुआ कि इसकी जगह कॉस स्क्वायर ए की जगह हम one plus cot square A लिख सकते हैं। तो यहाँ आ जाएगा One plus cot square A. अब कॉट को मुझे किसमें बदलना है, टेन में, क्योंकि टेन के सूत्र में मुझे क्या मिलेगा, सेक मिलेगा, है ना। तो इसको अब मैं टेन में बदलूंगा तो ये हो जाएगा रूट वन प्लस, अब देखो कॉट ए क्या होता है, तो देखो कॉट ए को हम लिख सकते हैं वन अपॉन टेन ए। कैसे लिख सकते हैं, तो यहाँ पर देखना, यहाँ क्या सूत्र दिया हमें, हमें दिया है टेन ए बराबर वन अपॉन कॉट ए। अब ये भाग में है तो उधर गुणे में जाएगा और ये गुणे में है तो नीचे भाग में आएगा, यानी इसको हम कॉट ए बराबर वन अपॉन टेन ए भी लिख सकते हैं। तो कॉट ए की जगह मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन टेन ए, है ना। इसको मैं हटा देता हूँ। तो यहाँ पर कॉट स्क्वायर ए है, इसकी जगह one upon tan square A लिख सकता हूँ, क्योंकि यहाँ वर्ग है तो यहाँ भी वर्ग आएगा। अब मैं इसका एलसीएम यानी कि लसप लूँगा, तो यहाँ पर ये क्या हो गया, देखो रूट और यहाँ लसप लेंगे तो यहाँ हम एक बट्टा एक लिख सकते हैं, एक का टेन स्क्वायर ए से गुणा टेन स्क्वायर ए, ठीक है। अब क्रॉस गुणा करेंगे तो इसका एक से गुणा हो जाएगा टेन स्क्वायर ए प्लस एक का एक से गुणा हो जाएगा एक। अब यहाँ पर मुझे इस टेन को किसमें बदलना है, सेक में बदलना है। अब देखो यहाँ पर सीधा सीधा one plus tan square, one plus tan square A क्या होता है, सेक स्क्वायर ए, यानी कि यहाँ ऊपर तो मुझे मिल गया सेक, है ना। Tan square A plus one की जगह मैं लिख सकता हूँ सेक स्क्वायर ए, फिर बट्टा यहाँ नीचे है टेन स्क्वायर ए। तो अगर मैं इस फॉर्मूले में टेन स्क्वायर ए को यहीं रखता हूँ और एक को उधर भेजता हूँ, है ना, तो मुझे टेन स्क्वायर ए का मान मिल जाएगा। अब इसको समझो, मैं क्या समझाना चाहता हूँ, यहाँ है one plus tan square A बराबर सेक स्क्वायर ए, ये हमें फॉर्मूला दिया हुआ है। नीचे टेन स्क्वायर ए है तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, तो एक काम करते हैं, ये टेन स्क्वायर ए अपनी जगह पर रहेगा, सेक स्क्वायर ए भी अपनी जगह पर, ये वन जो है उधर जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा, यानी टेन स्क्वायर ए की जगह मैं सेक स्क्वायर ए माइनस एक लिख सकता हूँ, है ना। तो इसकी जगह मैं ये लिख दूंगा। अब ये चीज़ कहाँ से लाई, तो सूत्र से लाई, है ना। तो अब देखो यहाँ पर ये वन उधर चला गया तो ये बन गया सेक स्क्वायर ए माइनस एक। अब आगे देखो, यहाँ पर ये अकेला है सेक स्क्वायर ए, तो यहाँ से हम वर्ग और वर्गमूल को काट सकते हैं। तो ऊपर से तो वर्गमूल हट जाएगा, नीचे नहीं हटेगा, क्योंकि नीचे एक संख्या नहीं है, दो संख्या है, है ना। तो दो संख्या होने पर वो जोड़ बाकी होने पर हम वर्गमूल नहीं हटा सकते। तो ऊपर से तो वर्गमूल हट गया, तो ये हो गया सेक ए बट्टा नीचे आपका आ जाएगा सेक स्क्वायर ए माइनस एक, ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा। यानी कि कॉसेक ए को मैंने किस में बदल दिया, सेक ए के पदों में बदल दिया। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब कॉसेक के बाद हम कॉट को जो है सेक के पदों में बदलेंगे।
अब देखो हमें दिया है कॉट ए और इसको हमें सेक ए में बदलना है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो फॉर्मूले में कॉट आपको कहाँ दिख रहा है, तो कॉट आपको यहाँ दिख रहा है, लेकिन इस फॉर्मूले में क्या है, तो इस फॉर्मूले में तो कॉसेक है, ये हमारे काम का नहीं है, हमें चाहिए सेक। तो यहाँ ऊपर वाले सूत्र में देखो ये टेन है और यहाँ सेक है, और कॉट का उल्टा क्या होता है, टेन होता है, यानी यहाँ पर ये जो कॉट वाला फॉर्मूला है इससे हम टेन में बदल देंगे, फिर टेन वाले फॉर्मूला लगाकर हम सेक के पदों में इसको लेके आ जाएंगे। यानी कुल मिला के कॉट ए को मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन टेन ए, है ना। ये फॉर्मूला कहाँ से आया, यहाँ से। अब टेन ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो देखो हमारा फॉर्मूला यहाँ है one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए। हम सबको उधर ले जाएंगे, टेन को इधर रखेंगे, है ना। तो टेन स्क्वायर ए यहीं रहेगा, इधर पहले से सेक स्क्वायर ए है, एक उधर गया तो माइनस का एक हो गया। अब वर्ग को भी उधर भेजेंगे क्योंकि यहाँ पर टेन ए अकेला है, तो यहाँ टेन ए बराबर वर्ग उधर जाएगा तो वर्गमूल sec square A minus one हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसकी जगह टेन ए की जगह क्या लिख सकता हूँ, वर्गमूल सेक स्क्वायर ए माइनस एक, और ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा उत्तर हो गया, क्योंकि हमने इसको किस में बदल दिया, सेक के पदों में बदल दिया। ठीक है, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इस प्रकार से आपको ये प्रश्न संख्या दो करना है। ये काम आपको नहीं करना है, ये मैं केवल समझाने के लिए आपको इधर साइड में लिख रहा हूँ। ठीक है, यानी ये कहाँ से आ रहे हैं। प्रश्न तीन है, सही विकल्प चुनिए और अपने विकल्प की पुष्टि कीजिए। और इसमें हमारा पहला जो प्रश्न है वो है नौ into sine square A minus नौ इंटू टेन स्क्वायर ए बराबर है, यानी इसका उत्तर क्या आएगा, option A, option B, option C और ऑप्शन डी, इसमें से कौन सा ऑप्शन है। तो देखो यहाँ पर है सेक और टेन। सेक और टेन का हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि one plus tan square A जो होता है वो सेक स्क्वायर ए के बराबर होता है, है ना। तो यहाँ हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हमें सेक माइनस टेन दिया है, तो हम एक काम करते हैं, इस टेन को उधर लेके चले जाते हैं, तो यहाँ एक अपनी जगह पर रहेगा, सेक स्क्वायर ए अपनी जगह पर, ये टेन उधर गया तो प्लस का क्या हो गया, माइनस का टेन स्क्वायर ए हो गया। यानी अगर ये चीज़ मुझे मिलती है तो इसकी जगह मैं एक लिख सकता हूँ। तो इसको लाने के लिए हमें इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पर है नौ into sec square A minus नौ इंटू टेन स्क्वायर ए। अब देखो इन दोनों में यहाँ माइनस है तो हमें दो पद है, ये पहला पद और ये दूसरा पद।
इस पद में और इस पद में दोनों में नौ कॉमन है तो हम नौ को बाहर ले लेते हैं। तो नौ हमारा बाहर आ गया, तो अंदर क्या बचा, अंदर बचा sec square A minus tan square A, ठीक है। और ये sec square A minus tan square A की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, एक लिख सकता हूँ, और यहाँ इंटू है तो ये हो गया नौ इंटू एक, यानी इस पूरे की जगह एक आ जाएगा, क्योंकि ये पूरा जो है किसके बराबर है, एक के बराबर है, यानी दोनों बराबर है। तो इसकी जगह मैं ये लिख सकता हूँ, तो इसकी जगह मैंने एक लिख दिया। नौ का एक से गुणा कराएंगे तो कितना आएगा, नौ। तो ये इसका क्या हो गया, सॉल्यूशन हो गया, यानी कि इसकी पुष्टि हो गई, और इसका ऑप्शन उत्तर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अब देखो इस प्रश्न का जो ये सेकेंड पार्ट है, इसको समझने के लिए हमें कुछ और सूत्र याद होने चाहिए। जैसे कि टेन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, तो टेन थीटा को हम साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा लिख सकते हैं, तो ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। फिर कॉट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, तो कॉट थीटा को हम कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा लिख सकते हैं। ये सारे फॉर्मूले हैं, आपको याद करने पड़ेंगे, है ना। और इसका फॉर्मूला तो हमें पता ही है कि भाई सेक थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, सेक किसका उल्टा है, कॉस का, यानी ये हो गया वन अपॉन कॉस थीटा। और यहाँ कॉसेक है तो कॉसेक को हम क्या लिख सकते हैं कि कॉसेक थीटा होता है वन अपॉन साइन थीटा, है ना, यानी ये साइन का उल्टा है, तो यहाँ वन अपॉन साइन थीटा हो जाएगा। तो ये सारे सूत्र अगर आपको याद है तो ये प्रश्न आपको बड़ी आसानी से समझ में आ जाएगा। तो चलो पहले मैं प्रश्न लिख देता हूँ। यहाँ पर प्रश्न हमें क्या दिया है, हमें दिया है one plus tan theta plus sec theta, फिर ब्रैकेट बंद, यहाँ ये थीटे का निशान है, ठीक है, into one plus cot theta minus cosec theta. तो यहाँ पर सबके सूत्र लगाएंगे तो वन की जगह हम लिख सकते हैं वन बटा one plus tan theta, tan theta होता है साइन थीटा बट्टा cos theta plus sec theta, sec theta को हम लिख सकते हैं वन बट्टा कॉस थीटा, ब्रैकेट बंद, फिर यहाँ वन की जगह वन बटा वन प्लस कॉट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा, फिर माइनस कॉसेक को हम लिख सकते हैं वन बटा साइन थीटा। अब इनका हम लसप लेंगे क्योंकि ये बट्टे वाली संख्या है और बट्टे वाली संख्या हमेशा लसप से जुड़ती घटती है। तो यहाँ पर इसका लसप कैसे लेना है, देखो यहाँ पर नीचे कॉस थीटा है, यहाँ पर भी नीचे कॉस थीटा है, है ना, लेकिन यहाँ पर एक है, तो यहाँ हम एक का कॉस थीटा से गुणा कराएंगे तो कॉस थीटा आएगा, यानी इन सब का लसप आ गया हमारे पास कॉस थीटा, है ना। अब यहाँ पर देखो हमें इसको कैसे सॉल्व करना है, तो यहाँ क्या है एक, यानी एक यहाँ पर मैं लेता हूँ इसके साथ में गुणे में, तो एक से एक कट गया, क्या बच गया कॉस थीटा। तो कॉस थीटा का एक से गुणा करेंगे ऊपर तो ये आएगा कॉस थीटा। बात समझ में आ गई। फिर यहाँ कॉस थीटा है तो कॉस थीटा का कॉस थीटा कट गया, एक बचा, एक का साइन थीटा से गुणा करेंगे तो ये साइन थीटा ही आएगा। कॉस से कॉस कट गया तो जो इसके ऊपर है वही आएगा।
फिर यहाँ देखो इंटू, यहाँ पर भी हम इसका लसप लेंगे तो यहाँ लसप क्या आएगा, साइन थीटा। अब यहाँ पर इंटू एक होगा तो एक से एक कटेगा, क्या बचा, साइन थीटा। साइन थीटा का एक से गुणा करा दो, क्या आया, साइन थीटा आया। फिर प्लस साइन से साइन कट गया, क्या बचा, एक, एक का कॉस से गुणा करा दो, ऊपर आया कॉस थीटा। फिर माइनस साइन से साइन कट गया, एक का एक से गुणा करेंगे तो ऊपर आया एक। अब देखो हमारा प्रश्न बड़ा ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब यहाँ पर हमने कुछ सर्वसमिकाएँ भी पढ़ी है, है ना। तो एक सर्वसमिका होती है a plus B into A minus B बराबर क्या होता है, A square minus B square होता है। ये फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, है ना। तो यहाँ पर, यहाँ पर देखो cos theta plus sine theta और यहाँ पर sine theta plus cos theta, तो ये पूरा एक ही मान है, है ना। Sine theta plus cos theta ये पूरा एक मान है। फिर इसके साथ एक बार एक जुड़ रहा है और दूसरी बार क्या हो रहा है, sine theta plus cos theta, इसके साथ एक घट रहा है। तो ये अगर पूरा मैं ए मान लूँ, एक को मैं बी मान लूँ, तो एक बार तो ए प्लस बी हो रहा है और नीचे हमारा ए माइनस बी हो रहा है, और दोनों किस में है, दोनों गुणे में है। देखो ऊपर दोनों किसमें है, गुणे में है, तो इसको मैं A square minus B square लिख सकता हूँ। तो ए तो ये पूरा है, ध्यान रखना। तो एक बार इसका स्क्वायर करेंगे, दूसरी बार इसका एक का स्क्वायर करेंगे। तो जब इनको गुणा करूंगा तो ऊपर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा A square minus B square, फिर नीचे आ जाएगा बट्टा, और ए हमारा क्या है, ए ये पूरा है sine theta plus cos theta. आप कहोगे सर इधर कॉस है, इधर साइन है, इधर साइन है, इधर कॉस है, दोनों एक ही, क्योंकि जोड़ने पर एक ही रिजल्ट आता है। अगर मैं एक में दो जोड़ूंगा तो भी मुझे तीन मिलेगा, अगर मैं दो में एक जोड़ूंगा तो भी मुझे तीन मिलेगा। तो जब प्लस हो तब कोई दिक्कत नहीं होती है। फिर यहाँ पर देखो ए का स्क्वायर हो गया, अब बी का स्क्वायर, बी हमारा क्या है एक, तो यहाँ आ गया एक। फिर नीचे भी गुणा करना है क्योंकि बट्टे वाली संख्या में ऊपर ऊपर गुणा, नीचे नीचे गुणा होता है। तो साइन थीटा का कॉस थीटा से गुणा क्या हो गया, sine theta into cos theta. अब ऊपर हमें क्या दिया है, sine theta plus cos theta का वर्ग। तो ये भी फॉर्मूला हमने पढ़ा है कि ए प्लस बी की घात दो क्या होता है, ए स्क्वायर प्लस दो into A B plus B square होता है। तो ये हमारा हो गया ए, ये हो गया बी। तो इसका हम ओपन करेंगे तो क्या करेंगे, ए स्क्वायर प्लस दो into A into B plus B square, है ना। फिर क्या करना है, तो फिर हमारा आगे है माइनस, तो माइनस एक का वर्ग एक ही होता है। फिर नीचे आ जाएगा बट्टा, नीचे है sine theta into cos theta. अब देखो यहाँ पर ये ए है और ये बी है, तो यहाँ ए यानी कि साइन थीटा आएगा, यहाँ बी यानी कि कॉस थीटा आएगा, और यहाँ साइन थीटा कॉस थीटा दोनों आएंगे। तो मैं sine theta into cos theta कर देता हूँ, है ना। तो ये हो गया sine theta into cos theta. अब साइन थीटा का हमें वर्ग करना है, तो ये यहाँ पर क्या होगा, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसको हम आगे सॉल्व करते हैं। अब देखो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था sine square theta plus cos square theta कितना होता है, एक होता है। तो मैं यहाँ पर इसके पास इसको लेके आता हूँ, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, साइन स्क्वायर थीटा प्लस ये कॉस आगे आ गया तो कॉस स्क्वायर थीटा ये पीछे चला गया तो प्लस दो into sine theta into cos theta, और ये माइनस का एक लास्ट में हमारा बच जाएगा। यानी हमने क्या किया, ये कॉस थीटा इधर लेके आ गए, इसको पीछे लेके चले गए और यहाँ पहले से माइनस एक था ही। फिर नीचे बट्टा हमारा क्या चल रहा है, नीचे चल रहा है sine theta into cos theta. अब देखो sine square theta plus cos square theta, इसका सूत्र पढ़ा था, इसका उत्तर कितना होता है, एक। तो इस पूरे की जगह आ गया एक, है ना, प्लस ये हो गया हमारा two into sine theta into cos theta minus एक, और नीचे बट्टे में हमारा है sine theta into cos theta. अब देखो ये एक प्लस का है और ये एक माइनस का है, तो एक में से एक गया, क्या हो गया, जीरो, यानी इनको हम हटा देंगे क्योंकि ये जीरो हो जाएगा। अब देखो ऊपर नीचे क्या बचा, ऊपर नीचे हमारी सब संख्या गुणे में है, तो अब हम ऊपर नीचे काट सकते हैं क्योंकि एक से एक तो हट गया, जीरो हो गया ये। अब ऊपर गुणे में है, नीचे भी गुणे में है, तो अब हम काट सकते हैं, तो साइन से साइन कट जाएगा, कॉस से कॉस कट जाएगा, कितना बचा टू, यानी इसका आंसर कितना आ गया टू। यानी यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी ऑप्शन हमारा सही होगा। तो ये जो इसका उत्तर है ये इसकी पुष्टि हो गई। अब हम नेक्स्ट पार्ट करते हैं। अब देखो जो थर्ड पार्ट है इसको हमें सॉल्व करना है, तो इसमें मैं कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें बताता हूँ ताकि आपको पता चले कि कब हमें सूत्र लगाना है, कब हमें सूत्र नहीं लगाना है। तो हमेशा ध्यान रखना, जब भी प्रश्न में टेन थीटा दे रखा हो, टेन ए दे रखा हो, तब आपको सूत्र लगाना है साइन ए बट्टा कॉस ए का। जब आपके प्रश्न में कॉट ए दे रखा हो तब आपको सूत्र लगाना है कॉस ए बट्टा साइन ए का, ठीक है। जब ये दिए हो दिए हो तो हमें सूत्र लगाना है, ठीक है। फिर अगर आपको सेक ए दिया हो तो हमें सूत्र लगाना है एक बट्टा कॉस ए। जब हमें कॉसेक ए दिया हो प्रश्न में, है ना, कॉसेक ए, तो हमें सूत्र लगाना है वन बट्टा साइन ए का। और यहाँ पर जब ये सभी सूत्र अप्लाई कर देते हैं तो अप्लाई करने के बाद और कौन कौन से फॉर्मूले हैं जो हमें प्रश्न में यूज करने हैं, तो जो हमने सर्वसमिकाएं पढ़ी है, ए प्लस बी का वर्ग होता है ए का वर्ग प्लस दो into A B plus B का वर्ग, ए माइनस बी का वर्ग क्या होता है, तो ए का वर्ग माइनस दो into A B plus B का वर्ग, ए प्लस बी यानी एक बार जब हम जोड़ते हैं और एक बार घटाते हैं तो इसकी जगह हम ए का वर्ग माइनस बी का वर्ग लिख सकते हैं। ये भी चीज़ें याद होनी चाहिए।
इसके अलावा जहां हमें एलसीएम लेना पड़ता है तो वहां एलसीएम लेना भी आना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए। अब अगर आपके प्रश्न में साइन ए दे रखा है तो इसमें आपको कोई भी सूत्र लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप कोशिश करना कि साइन ए को सूत्र लगाने की कोशिश मत करो। सूत्र कहाँ लगाना, टेन ए दिखे, कॉट ए दिखे, सेक ए दिखे, कोसेक ए दिखे, तब आप सूत्र लगाने की कोशिश करो, नहीं तो मत करो। तो इस प्रश्न में देखो हमें सबसे पहले दिया है कि sec A sec A plus tan A into one minus sine A किसके बराबर है, यानी इस ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है। तो जब तक इसको सॉल्व नहीं करेंगे तब तक हमारा उत्तर आने वाला नहीं है। तो हम क्या करेंगे, फॉर्मूले लगाएंगे। देखो सेक ए की जगह हम क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह हम लिख सकते हैं वन बट्टा कॉस ए, फिर है प्लस टेन ए की जगह हम लिख सकते हैं साइन ए बट्टा कॉस ए इंटू वन की जगह वन ही रहेगा, साइन की जगह साइन ही रहेगा, क्योंकि इन इनमें हमें सूत्र नहीं लगाना। अभी मैंने बताया साइन ए है कॉस ए है, तब हमें सूत्र नहीं लगाना है। अब यहाँ बट्टे वाली संख्या है तो हम लसप लेंगे। तो लसप कैसे देखें, दोनों में नीचे हर समान है तो लसप इसका कॉस ए ही आएगा और जो ऊपर दिया है वही लिख देंगे। तो इसका लसप हो गया वन प्लस साइन ए बट्टा कॉस ए। फिर इसका गुणा हमें करना है वन माइनस साइन ए से। तो अगर मैं यहाँ ऊपर की बात करूँ, इसके नीचे कुछ नहीं है तो बट्टा एक है, ठीक है, तो ये ऊपर है संख्या। तो यहाँ है one plus sine A into one minus cos A, sorry one minus sine A. तो यहाँ पर देखो एक हमारा ये ए है, ये बी है, ये ए है और ये बी है। तो अब यहाँ सर्वसमिका का यूज हो रहा है, A plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square, है ना। तो ऊपर जब मैं इसका गुणा कराऊंगा तो इसकी जगह मैं ऊपर लिख सकता हूँ A square minus B square, और नीचे हमारा क्या है कॉस ए, तो नीचे तो कॉस ए ही रहेगा। तो यहाँ ए हमारा है एक, तो एक का स्क्वायर, और बी हमारा है साइन ए, तो यहाँ आ जाएगा साइन ए, ठीक है। तो ए का वर्ग जो होता है वो एक ही होता है, तो इसकी जगह मैं एक ही लिखूंगा। और साइन ए का वर्ग जो होता है इसको मैं क्या लिख दूंगा, साइन स्क्वायर ए लिख दूंगा, ठीक है। ये कोष्टक मैंने आपको समझाने के लिए बनाए हैं। अब देखो one minus sine square A, तो यहाँ पर हम फॉर्मूला लगा सकते। तो देखो एक सूत्र हमने पढ़ा था, सूत्र क्या था, वर्ग वाले सूत्र, यानी कि sine square A plus cos square A क्या होता है, एक होता है। क्या मैं यहाँ पर जो ये one minus sine square A है, यहाँ से one minus sine square A ला सकता हूँ? बिल्कुल ला सकता हूँ। कैसे, तो साइन को उधर भेज दो। तो यहाँ पर देखो कॉस स्क्वायर ए और बराबर एक अपनी जगह पर, ये उधर गया तो माइनस का साइन स्क्वायर ए हो गया। तो अब इसकी जगह पर मैं ये लिख सकता हूँ क्योंकि दोनों बराबर है, तो इसकी जगह पर मैं क्या लिख दूंगा, कॉस स्क्वायर ए लिखूंगा। तो ऊपर हमारा आ गया कॉस स्क्वायर ए बट्टा नीचे हमारा क्या है कॉस ए। तो ऊपर कॉस स्क्वायर ए का मतलब है कि cos A into cos A बट्टा नीचे आपका कॉस ए है।
अब ऊपर गुणे में है तो हम नीचे काट सकते हैं, ऊपर नीचे कट गया, उत्तर क्या आएगा कॉस ए, यानी इसका उत्तर हमारा आ गया कॉस ए। ठीक है, यानी कि कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा, डी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही होगा। ठीक है, तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। अब देखो जो फोर्थ पार्ट है उसमें है one plus tan square A बट्टा one plus cot square A बराबर है, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो यहाँ पर जो हमारा प्रश्न है वो है one plus tan square A बट्टा वन प्लस कॉट स्क्वायर ए, और ये दोनों सूत्र हमने पढ़ रखे हैं। हमने पढ़ा था कि one plus tan square A जो होता है वो सेक स्क्वायर ए के बराबर होता है, और one plus cot square A जो होता है वो कॉसेक स्क्वायर ए के बराबर होता है। यानी इसकी जगह मैं ये लिख सकता हूँ और इसकी जगह ये लिख सकता हूँ। तो ऊपर तो हमारा आ गया सेक स्क्वायर ए बट्टा नीचे हमारा आ गया कॉसेक स्क्वायर ए। अब मैंने कहा था कि जब भी प्रश्न में हमें सेक दिखाई देता है तो उसकी जगह हमें वन बट्टा कॉस लगाना है, और जब हमें कॉसेक दिखाई देता है तो उसकी जगह हमें वन बट्टा साइन लगाना है। ठीक है, तो अब यहाँ पर इनकी जगह सूत्र लगाएंगे, लेकिन सूत्र लगाने से पहले यहाँ देख लो वर्ग है ऊपर, तो यहाँ पर भी नीचे क्या आएंगे, वर्ग आएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सेक स्क्वायर ए की जगह में वन बट्टा यहाँ आ जाएगा नीचे कॉस स्क्वायर ए। फिर देखो यहाँ पर इसका सूत्र लगा दिया, फिर नीचे क्या है बट्टा, तो यहाँ बड़ा बट्टा लगा दो। फिर कॉसेक स्क्वायर ए, तो इसकी जगह मैं वन बट्टा साइन स्क्वायर ए लिख सकता हूँ। अब ये जो बीच में बट्टा है, ये वाला बट्टा, इसका मतलब क्या होता है भाग, यानी इस बट्टे के ऊपर वाली संख्या तो आएगी भाग के आगे और इस बट्टे के नीचे वाली संख्या आएगी भाग के पीछे। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकते हैं कि वन बट्टा कॉस स्क्वायर ए, यानी ये ऊपर वाला, और यहाँ पर ये बट्टा क्या बन गया, भाग बन गया, और ये यहाँ भाग के पीछे आ जाएगा एक बट्टा साइन स्क्वायर ए। अब इस भाग को हम बदलेंगे इनटू में, तो ये क्या हो गया, ये हो गया एक बट्टा कॉस स्क्वायर ए, है ना, और यहाँ भाग की जगह इंटू, इंटू करने पर ये उल्टा हो जाएगा, यानी साइन स्क्वायर ए ऊपर और एक नीचे। अब यहाँ पर इसका एक से गुणा होगा और नीचे इसका एक से गुणा होगा, तो आपको नीचे लिखना है, मैं बराबर में लिख रहा हूँ, हमें मिल जाएगा साइन स्क्वायर ए बट्टा नीचे कॉस स्क्वायर ए। हमने पढ़ा है कि टेन थीटा क्या होता है, टेन ए होता है साइन ए बट्टा कॉस ए, है ना। अब क्योंकि इन दोनों के ऊपर वर्ग है तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, टेन स्क्वायर ए लिख सकते हैं। तो यहाँ आ जाएगा टेन स्क्वायर ए। वर्ग क्यों आया, क्योंकि दोनों पर वर्ग है तो इस पर भी वर्ग आएगा। तो यहाँ पर हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा।
प्रश्न पाँच है सिद्ध कीजिए, यानी प्रश्न पाँच में टोटल दस प्रश्न है और उन सभी को हमें सिद्ध करना है। सिद्ध करने का मतलब ये है कि जो बराबर की इधर वाली साइड हमारी एल एच एस है और इधर वाली साइड आर एच एस है, है ना, यानी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड, इन दोनों को हमें क्या करना है, बराबर करना है। यानी हम क्या करेंगे, प्रश्न के अंदर एल एच एस लेंगे और उसको हम कोशिश करेंगे कि हमारा आर एच एस बन के आ जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रश्न में हमें लिखना पड़ेगा एल एच एस लेने पर, यानी कि सबसे पहले हम ये जो बायां पक्ष है ये लेंगे, और बायां पक्ष हमारा क्या है, बायां पक्ष है cosec theta minus cot theta का वर्ग, है ना। और मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको कोसेक थीटा या फिर सेक थीटा या फिर टेन थीटा या फिर कॉट थीटा ये दिखाई दे प्रश्न में, तो इनके सूत्र लगाने की कोशिश करो। तो यहाँ पर कोसेक का सूत्र हम क्या लगा सकते हैं, एक बट्टा साइन थीटा, और कॉट का सूत्र हम क्या लगा सकते हैं, कॉट का सूत्र होता है कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनके फॉर्मूले लगाएंगे। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कॉस थीटा की जगह एक बट्टा साइन थीटा, फिर माइनस कॉट थीटा की जगह हम लिख सकते हैं कॉस थीटा बटा साइन थीटा, और ऊपर इनका क्या है, वर्ग। तो पहले हम एलसीएम लेंगे फिर वर्ग करेंगे। तो यहाँ पर इनका एलसीएम क्या आएगा, साइन थीटा आएगा, क्योंकि नीचे हर हमारा समान है तो हमारा लसप यही रहेगा, और जो ऊपर है वो हमें लिखना है, यानी ऊपर हमें लिखना है वन माइनस कॉस थीटा, और ऊपर क्या है, इसका वर्ग। अब हम इसका क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। तो देखो ऊपर और नीचे दोनों तरफ हमें वर्ग करना है। तो ऊपर है वन माइनस कॉस थीटा, तो इस पूरे का वर्ग होगा, नीचे है साइन थीटा तो इसका भी पूरा वर्ग होगा। तो हम ऊपर अगर वर्ग करेंगे तो वन माइनस कॉस थीटा इसका अलग से वर्ग करना है, बट्टा नीचे वर्ग करेंगे तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। अब देखो यहाँ पर हमें क्या लाना है, हमें वन माइनस कॉस थीटा बट्टा वन प्लस कॉस थीटा लाना है, यानी कि ऊपर कॉस है और नीचे भी हमें कॉस लाना है, तो वो हम कैसे ला सकते हैं। तो इसके लिए देखो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था कि sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है, एक होता है, है ना। और यहाँ पर नीचे क्या है, साइन स्क्वायर थीटा है। तो क्या अगर मैं साइन स्क्वायर थीटा को इधर रखूँ और कॉस को उधर भेजूँ तो मुझे ये कॉस मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मिल जाएगा, है ना। यानी कि साइन स्क्वायर थीटा हमारा यहीं रहेगा, एक अपनी जगह पर है, ये उधर चला गया तो माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा हो गया, यानी इसकी जगह पर मैं ये लिख सकता हूँ। तो चलो अगला स्टेप हम यही कर देते हैं। हमारे पास क्या है, वन माइनस कॉस थीटा और इसके ऊपर वर्ग बट्टा साइन स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं one minus cos square theta, है ना। अब मुझे चाहिए वन माइनस कॉस थीटा बट्टा वन प्लस कॉस थीटा, ये हम कैसे ला सकते हैं। तो देखो यहाँ नीचे माइनस है, ये प्लस कैसे हो सकता है। तो हमने एक सर्वसमिका पढ़ी थी कि ए प्लस बी into A minus B जो है वो होता है A square minus B square, है ना। तो अगर ये देखो इस फॉर्म में हमें ये दिया हुआ है, एक है तो एक को हम एक का वर्ग कर सकते हैं, माइनस बी यानी कि ये हमारा क्या है, कॉस स्क्वायर थीटा है। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं एक प्लस कॉस थीटा लिख सकता हूँ इंटू एक माइनस कॉस थीटा लिख सकता हूँ। तो यहाँ से मुझे कॉस थीटा प्लस में मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ आप क्या करेंगे, यहाँ पर ऊपर तो हमारे पास है वन माइनस कॉस थीटा का स्क्वायर। अब स्क्वायर का मतलब होता है इस पूरे का इसी से गुणा, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ वन माइनस कॉस थीटा, है ना, क्योंकि यहाँ स्क्वायर का मतलब क्या है, इसका इसी से गुणा बट्टा नीचे देखो one minus cos square theta, इसको भी मैं one minus cos theta into one plus cos theta लिख सकता हूँ, क्योंकि अपने पास ये क्या है, एक सर्वसमिका है, है ना। अच्छा, अब देखो यहाँ पर संख्याएं हमारी किस में आ गई, गुणे में आ गई, और ये पूरी संख्या कोष्टक में है। तो जब संख्या हमारी कोष्टक में होती है तो वो पूरी एक गिनी जाती है। और जब अब यहाँ पर देखो संख्या कैसे है, दो इंटू तीन बट्टा तीन इंटू पाँच, ऐसे मान लो ये संख्या है, तो तीन से तीन कटेगा, है ना। तो यहाँ पर भी हम देखो समान संख्या ऊपर नीचे काट सकते हैं। तो यहाँ पर वन माइनस कॉस थीटा से मैं ऊपर वन माइनस कॉस थीटा काट सकता हूँ, तो ये दोनों कट गए, तो ऊपर मेरे पास क्या बचा, वन माइनस कॉस थीटा बट्टा वन प्लस कॉस थीटा। तो मैंने लिया क्या, मैंने बायां पक्ष लिया और मैं क्या लेके आ गया, मैं दायां पक्ष लेके आ गया। यानी कि यहाँ पर मैंने क्या सिद्ध कर दिया कि जो मेरा बायां पक्ष है यानी कि एल एच एस है वो दाएँ पक्ष के यानी कि आर एच एस के बराबर है। तो ये मेरा ऑटोमेटिक क्या हो गया, सिद्ध हो गया। प्रश्न दो है, कॉस ए बट्टा one plus sine A plus one plus sine A बट्टा कॉस ए बराबर टू सेक ए। यानी यहाँ पर भी हमें इसको सिद्ध करना है, तो हम पहले एल एच एस लेंगे और आर एच एस लेके आएंगे। तो सबसे पहला स्टेप हमारा होगा एल एच एस लेने पर, एल एच एस लेने पर, और इसका जो एल एच एस है वो क्या है, वो है कॉस ए बट्टा one plus sine A plus one plus sine A बट्टा कॉस ए। और मैंने आपको बताया था कि जब प्रश्न हमारा साइन ए और कॉस ए में दिया हो तब हमें कोई सूत्र नहीं लगाना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जब हम सूत्र नहीं लगाएंगे तो क्योंकि ये बट्टे वाली संख्या है तो हम इनका एलसीएम लेंगे। और एलसीएम कैसे लेना है, देखो यहाँ पर ये पूरी एक संख्या है और यहाँ पर ये पूरी दूसरी संख्या है, इन दोनों का लसप लेना है। तो लसप लेने के लिए इनके जो हर है, यहाँ पर हर क्या है, वन प्लस साइन ए और यहाँ है कॉस ए, इन दोनों का गुणा करके नीचे लिखेंगे। तो ये हो गया वन प्लस साइन ए into cos A. अब क्या करना, गुणा करके नीचे लिख दिया, अब क्रॉस गुणा करेंगे तो इस कॉस ए का ऊपर कॉस ए से गुणा होगा तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, क्योंकि किसी संख्या का उसी से गुणा वर्ग होता है। फिर प्लस इसका हम इससे गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखो ये दोनों सेम संख्या है, है ना, तो इसका इसी से गुणा करेंगे तो ये ये भी क्या बन जाएगी, वन प्लस साइन ए के घात दो, यानी इसका स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर वन प्लस साइन ए, यहाँ हम एक सर्वसमिका लगा सकते हैं कि ए प्लस बी का जो वर्ग होता है वो होता है ए स्क्वायर प्लस दो into A B plus B square, है ना। तो यहाँ पर ए हमारा एक है तो ये एक स्क्वायर हो गया, फिर प्लस दो इंटू ए बी, दो इंटू ए हमारा एक है और बी हमारा क्या है, साइन ए है, तो ये साइन ए हो गया। फिर फिर है plus B square, B square का मतलब साइन स्क्वायर ए। तो ये फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे। तो चलो अप्लाई करते हैं। तो ये बन गया cos square A plus one, यहाँ पर सीधा मैं लिख देता हूँ, है ना, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर प्लस दो इंटू यहाँ पर एक करेंगे तो एक का गुणा किसी से भी करते हैं तो वही आता है, इसलिए मैं एक लिखूंगा नहीं, है ना। फिर आगे क्या आ गया, साइन ए आ गया, फिर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि साइन स्क्वायर ए, फिर नीचे आ जाएगा बट्टा one plus sine A into cos A. अब देखो नीचे यहाँ पर क्या है, कॉस ए, और कॉस ए जो होता है वो होता है वन बट्टा सेक ए, और यहाँ पर हमें सेक ए चाहिए, तो यहाँ जो ये कॉस है ये रहने दो, है ना, क्योंकि यहाँ पर सेक ए को हम क्या लिखते हैं, सेक ए को वन अपॉन कॉस ए लिखते हैं, और ये पहले से देखो बट्टे के नीचे है, तो ये हमारे काम का है और इसको मुझे हटाना है। कुल मिला के मुझे क्या करना है, ऊपर भी मुझे ये बनाने की कोशिश करनी है ताकि ये ऊपर नीचे कट जाए और नीचे हमारा उत्तर आ जाए, ठीक है। तो अब देखो क्या करेंगे, अब देखो यहाँ पर ये कॉस स्क्वायर ए है और इधर साइन स्क्वायर ए है, तो यहाँ से हम एक सूत्र बना सकते हैं। क्या सूत्र बना सकते हैं, तो एक फॉर्मूला हमने पढ़ा था कि sine square A plus cos square A बराबर कितना होता है, एक होता है। तो ये सूत्र यहाँ बन सकता है। तो मैं एक काम करता हूँ, इस साइन को इधर इसके पास लेके आ जाता हूँ। तो अगला स्टेप क्या होगा, देखो ये हमारा हो गया कॉस स्क्वायर ए, इसके पास आ जाएगा प्लस साइन स्क्वायर ए। फिर हमारे देखो एक का स्क्वायर, इसका मतलब क्या होता है, एक ही होता है। फिर ये हो गया दो इंटू साइन ए, फिर बट्टे में क्या आएगा, बट्टे में आएगा one plus sine A into cos A, ठीक है। अब देखो cos square A plus sine square A, ये पूरा क्या बन गया, एक बन गया। तो अब हमें मिल गया वन प्लस, इसके आगे क्या है, one plus two sine A और बट्टे में one plus sine A into cos A, ठीक है। अब देखो एक और एक जुड़कर क्या हो गया, दो, तो ये हो गया दो प्लस दो साइन ए बट्टा one plus sine A into cos A. अब देखो मुझे यहाँ पर जो ये नीचे वन प्लस साइन ए है, ऊपर ये बनाना है, तो बिल्कुल बन जाएगा। कैसे कि देखो यहाँ पर दो है और इसमें भी गुणे में दो है, तो दो ऊपर कॉमन आ जाएगा। अब जैसे ही ऊपर दो कॉमन आएगा तो देखो यहाँ पर दो कॉमन आ गया, जब पूरी संख्या कॉमन आ जाती है तो अंदर एक बचता है, प्लस ये दो कॉमन आ गया तो अंदर क्या बचा, साइन ए, ठीक है। और बट्टे में हमारे पास क्या है, बट्टे में हमारे पास है one plus sine A into cos A. तो यहाँ पर देखो ये संख्या गुणे में आ गई, नीचे संख्या गुणे में है, तो ऊपर नीचे हम इसको काट सकते हैं। अब हमारे पास क्या बचा, अब हमारे पास बचा दो बट्टा नीचे कॉस ए। और देखो यहाँ पर दो बट्टा कॉस ए का मतलब क्या है, दो इंटू वन, इसको दो इंटू वन लिख सकता हूँ बट्टा कॉस ए। अब देखो वन बट्टा कॉस ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, सेक ए लिख सकता हूँ, क्योंकि सूत्र होता है कि सेक ए जो होता है, यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा है, तो देखो ये चीज़ मैं यहाँ समझा रहा हूँ। यहाँ पर देखो हमें क्या मिला, हमें मिला दो बट्टा कॉस ए, तो दो को मैं दो इंटू एक बट्टा कॉस ए लिख सकता हूँ, है ना। तो यहाँ पर जो एक बट्टा ये कॉस ए है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, सेक ए लिख सकता हूँ, है ना, क्योंकि सूत्र होता है सेक ए बराबर एक बट्टा कॉस ए। बात समझ में आ गई। तो ये पूरा मैं सेक ए लिख सकता हूँ, लेकिन ये किसमें आएगा, दो के साथ गुणे में आएगा। तो अगला जो स्टेप होगा हमारा वो होगा दो इंटू सेक ए, है ना, और हमें यही सिद्ध करना था। तो हमने क्या कर दिया, हमने एल एच एस बराबर आर एच एस कर दिया, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूँ और आप इसका जल्दी से एक स्क्रीनशॉट ले लो। ये जो लाइन है ये वाली, ये आपको इसके नीचे लिखनी है, ठीक है। चलो इसके नीचे ही लिख देता हूँ मैं, यहाँ आ जाएगा दो इंटू सेक ए, ये हो गया हमारा एल एच एस बराबर आर एच एस। तीसरे प्रश्न को सिद्ध करेंगे तो पहले हम बायां पक्ष लेंगे। बायां पक्ष का मतलब क्या लेंगे, एल एच एस लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे।
तो लेफ्ट हैंड साइड जो है वो हमारी है टेन थीटा बट्टा one minus cot theta plus यहाँ पर है कॉट थीटा बट्टा वन माइनस टेन थीटा। और मैंने आपको बताया था जब भी प्रश्न में हमें टेन थीटा और कॉट थीटा दे रखा हो तो सबसे पहले इनके सूत्र लगाओ। तो टेन थीटा क्या होता है, साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा, और कॉट थीटा होता है कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा। तो ये हम यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं। तो टेन थीटा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। तो टेन की जगह ये आ गया, फिर इसके नीचे देखो बट्टा है तो यहाँ पर हमें एक बड़ा बट्टा खींचना है। इसके नीचे है वन माइनस कॉट थीटा, और कॉट थीटा का सूत्र होता है कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा, ठीक है। फिर देखो इस बट्टे की सीध में प्लस है तो इस बट्टे की सीध में हम प्लस लगाएंगे। अब ऊपर है कॉट थीटा, तो यहाँ इसको हम लिख सकते हैं कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा, है ना। फिर नीचे बट्टा है तो यहाँ आ गया बट्टा वन माइनस टेन थीटा, इसको हम लिख सकते हैं साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा। अब देखो यहाँ पर ऊपर तो हमें कुछ करना है नहीं, लेकिन नीचे हमें क्या करना पड़ेगा, एलसीएम लेना पड़ेगा। तो नीचे हम क्या करते हैं, लसप ले लेते हैं। तो देखो ऊपर हमारे पास क्या है, ऊपर है साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा और नीचे हमारा ये बट्टा है, इसका हमें लसप लेना है। तो लसप लेने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ थोड़ी जगह छोड़ देंगे और यहाँ बट्टा खींचेंगे। अब देखो इस एक को मैं एक बट्टा एक लिख सकता हूँ। लसप कैसे लेंगे, इस एक का साइन थीटा से गुणा कराकर यहाँ नीचे लिखेंगे तो इसका गुणा क्या मिलेगा, साइन थीटा मिलेगा। अब क्रॉस गुणा करेंगे तो इस साइन का एक से गुणा ये हो गया साइन थीटा, फिर माइनस इस एक का कॉस से गुणा ये हो गया कॉस थीटा। यही काम हम इसमें करेंगे। अब देखो ये जो प्लस है वो इसकी सीध में आएगा, ठीक है। ऊपर हमारा क्या है, ऊपर हमारा कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा है और नीचे यहाँ बट्टा है और इसका हमें लसप लेना है। तो लसप लेने के लिए यहाँ जगह छोड़ दो, बट्टा खींच दो, एक का कॉस से गुणा करेंगे तो आएगा कॉस थीटा। अब क्रॉस गुणा करेंगे, कॉस का एक से गुणा कॉस थीटा, फिर माइनस एक का साइन से गुणा साइन थीटा। यहाँ तक हो गया। अब इसके आगे आप ध्यान से समझना। अब देखो यहाँ पर जो ये पूरा है प्रश्न, इसको हमें बट्टे की जगह भाग में बदलना है। यानी कि यहाँ पर ये जो स्टेप है साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा, इसके नीचे क्या है, बट्टे का निशान है, इसको हम भाग में बदल देते हैं। यानी ये जो टेन के नीचे बट्टा था इसको मैंने भाग में बदल दिया और इसके नीचे वाली जो संख्या है वो इस भाग के पीछे आ जाएगी। यानी ये संख्या हमारी sine theta minus कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा, ठीक है। ये इस बट्टे के जो नीचे थी वो भाग के पीछे आ गई। तो ये जो काम किया मैंने अभी इस साइड का किया है, अब मुझे प्लस के इस साइड वाला में भी हमें यही काम करना है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ बीच में क्या है, प्लस है, और यहाँ क्या दे रखा है, कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा दे रखा है, ये मैंने लिख दिया। इस बट्टे को हम बना देंगे भाग और इसके नीचे वाली संख्या आ जाएगी इधर, यानी ये संख्या हमारी क्या हो गई, ये हो गई cos theta minus sine theta बट्टा कॉस थीटा, ठीक है। और ये हमारी ये वाली संख्या हो गई पूरी। अब देखो हमें क्या करना है, ये जो भाग है इसको इंटू में बदलना है और इसको उल्टा करना है। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ हो गया हमारा साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा इंटू, ये उल्टा हो जाएगा, यानी साइन थीटा ऊपर आ जाएगा और sine theta minus cos theta नीचे आ जाएगा। फिर ये प्लस का निशान, इसमें भी हमें यही करना है, ये हो गया कॉस थीटा बट्टा साइन थीटा, इसको हम इंटू बना देंगे तो उल्टा हो जाएगा, यानी कि कॉस थीटा ऊपर आ जाएगा और बट्टे में cos theta minus sine theta हमारा नीचे आ जाएगा। अब देखो यहाँ बीच में प्लस है, इसका मतलब ये पूरा एक पद अलग है और ये दूसरा पद हमारा पूरा अलग है। और इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है, देखो इसके पास कॉस थीटा है और इसके पास यहाँ पर साइन थीटा है, है ना। यहाँ sine theta minus cos theta है और यहाँ पर cos theta minus sine theta है, यानी ये जो चीज़ है मैं यहाँ पर बना सकता हूँ, है ना। कैसे बना सकता हूँ कि अगर ये साइन आगे आ जाए, कॉस पीछे चला जाए, तो ये चीज़ मुझे इसमें मिल जाएगी। लेकिन इस चीज़ को बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ से ये जो माइनस है वो कॉमन लेना पड़ेगा, यानी ये जब माइनस में यहाँ बाहर लूँगा तो ये प्लस के साथ गुणा होके इसको भी माइनस बना देगा। ये बात समझना आप, यहाँ से मुझे माइनस कॉमन लेना है, तो माइनस कॉमन लेने पर क्या होगा, देखो जैसे यहाँ आगे प्लस है और मुझे यहाँ ए माइनस बी लिखा हुआ दिया हुआ है, मुझे इसको बी माइनस ए बनाना है, तो मैं कर, क्या करूँगा, इस माइनस को कॉमन लूँगा, यानी कि इसको यहाँ पर माइनस गुणा करूँगा। तो जब जब मैं यहाँ माइनस गुणा करूँगा तो यहाँ पर प्लस का माइनस हो जाएगा, ये प्लस का माइनस हो जाएगा और ये माइनस का प्लस हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से ये माइनस बाहर निकल के आएगा। जब इस माइनस को वापस मैं अंदर डालूंगा तो मुझे ये चीज़ मिल जाएगी, यानी अगर मुझे माइनस कॉमन लेना है, अब देखो यहाँ पर इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, बी इधर ले लो और ए इधर ले लो, तो ये उल्टा हो गया। बात समझ में आई? तो यहाँ पर माइनस कॉमन जब मैं लूँगा, है ना, तो ये भी माइनस हो जाएगा, ये ध्यान रखना। अब देखो ऊपर मुझे यहाँ गुणा कराना है तो साइन का साइन से गुणा, ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा बट्टा यहाँ पर है कॉस थीटा इंटू यहाँ क्या है, यहाँ है sine theta minus cos theta. मैंने क्या किया, ऊपर ऊपर गुणा और नीचे नीचे गुणा किया। फिर यहाँ देखो प्लस का क्या हो गया, माइनस। क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ से मैं माइनस कॉमन ले रहा हूँ, तो ऊपर कॉस का कॉस से गुणा कर दिया, ये हो गया कॉस स्क्वायर थीटा बट्टा नीचे है साइन थीटा इंटू ये उल्टा हो जाएगा, साइन थीटा आगे आ जाएगा और कॉस थीटा पीछे चला जाएगा। अब देखो यहाँ पर जो संख्या है वो किसमें आ चुकी है, गुणे में आ चुकी है, यानी अब सॉल्व करने के लिए हमारे यहाँ पर कुछ नहीं बचा है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ बीच में क्या आ रहा है माइनस, और ये दोनों हमारी बट्टे वाली संख्या है, इसका मतलब इसको हमें लसप से सॉल्व करना पड़ेगा, है ना। तो अब लसप कैसे लेना है उसको अच्छे से समझना। यहाँ पर क्या करेंगे, देखो इसके पास sine theta minus cos theta है, इसके पास भी sine theta minus cos theta है, तो लसप में कॉमन यानी कि दोनों का आ गया sine theta minus cos theta, तो ये चीज़ तो दोनों की आ गई। फिर दूसरी चीज़ देखो, इसके पास कॉस थीटा है और इसके पास साइन थीटा है, तो ये दोनों भी हमें यहाँ पर लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर sine theta into cos theta भी आएगा गुणे में। हमने कैसे लिया लसप, इन दोनों का गुणा किया तो साइन थीटा कॉस थीटा दोनों गुणा हो गए, लेकिन ये दोनों के पास है, तो ये दोनों के पास है तो हमें एक बार लेना है, है ना। मैंने इन दोनों का नीचे गुणा किया है, गुणा कैसे किया कि कॉस का साइन से गुणा हो गया, लेकिन ये क्योंकि दोनों के पास है तो इसको हमें एक बार लिखना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, देखो अब यहाँ पर देखो ये sine theta minus cos theta इसके पास है तो ये कट गया, यानी ये चीज़ हमें नहीं लेनी। अब इसके पास कॉस थीटा है तो ये भी कट गया, तो ये भी चीज़ हमें नहीं लेनी है, यानी ये पूरी चीज़ जो है इसके पास है तो इसको हमें हटा देना है। अब क्या बच गया, साइन थीटा। तो ये जो साइन थीटा है इसके ऊपर वाले से गुणा होगा, तो साइन थीटा जब साइन स्क्वायर थीटा से गुणा होगा तो ये बन जाएगा साइन की घात तीन थीटा। फिर इसमें देखो, इसमें क्या है, साइन थीटा है, तो यहाँ पर हमें साइन थीटा को हटाना है, इसको हटाना है। इसके पास ये है sine theta minus cos theta, तो इसको भी हटाना है। क्या बच गया, कॉस थीटा। तो इसका गुणा हमें इसके ऊपर वाले से करना है, यानी माइनस कॉस की घात दो थीटा को कॉस थीटा से गुणा करेंगे तो कॉस तीन हो जाएंगे, यानी कि कॉस की घात तीन थीटा हो जाएगा। यहाँ तक आपको पूरा समझ में आ गया। अब देखो अब हमें क्या करना है। अब हमने एक सर्वसमिका पढ़ी है। कौन सी सर्वसमिका पढ़ी है, तो हमने पढ़ा है कि ए की घात तीन माइनस बी की घात तीन जो है, इसको हम a minus b into a square plus two a b plus b square, ये हम इसको लिख सकते हैं। सॉरी, यहाँ पर टू नहीं आएगा, यहाँ पर केवल ए बी आएगा, है ना। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर साइन की घात तीन है और यहाँ कॉस की घात तीन है, तो इसको हम ए और बी माने तो इसको हम इसमें बदल सकते हैं। तो इस सर्वसमिका का जब हम उपयोग करेंगे तो अब देखना क्या होता है। ये सर्वसमिका मैं यहाँ लिख देता हूँ, a minus b into a square minus a b plus b square, यहाँ प्लस आएगा।
तो यहाँ पर ये हमारा ए हो गया और ये बी हो गया, तो इसको मुझे घटाना है, ए और बी को घटाना है। तो ये हो गया sine theta minus cos theta, A minus B हो गया। फिर उसके बाद में ए स्क्वायर, यानी ए हमारा साइन है, तो ये हो गया साइन स्क्वायर थीटा, फिर प्लस का निशान ए इंटू बी, यानी इन दोनों का गुणा, यानी कि sine theta into cos theta, फिर प्लस का निशान, फिर बी स्क्वायर यानी कि कॉस का स्क्वायर, तो ये हो गया कॉस स्क्वायर थीटा। यहाँ तक समझ में आ गया। फिर नीचे हमारा है बट्टा, नीचे क्या दिया है, नीचे दिया है sine theta into cos theta into sine theta minus cos theta. अब देखो सारी संख्या कोष्टक में है और गुणे में है, यहाँ पर भी सारी संख्या गुणे में है, तो अब ऊपर नीचे हम कुछ भी काट सकते हैं। तो यहाँ पर देखो ये sine theta minus cos theta से sine theta minus cos theta cut गया, कट गया। अब हमारे पास क्या बचा देखो, अब ध्यान से समझना, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब मैं इसको ऊपर करूंगा, है ना। तो देखो अब हमारे पास ऊपर बचा, यहाँ पर देखो एक चीज़ और बता देता हूँ, ये है साइन स्क्वायर थीटा, ये है प्लस कॉस स्क्वायर थीटा। तो sine square theta plus cos square theta कितना होता है, एक होता है। तो यहाँ पर इन दोनों को मैं फॉर्मूले से कितना लिख सकता हूँ, एक लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर ये एक बन गया। अब क्या बचा, यहाँ बचा plus sine theta into cos theta, sine theta into cos theta, और बट्टे में हमारे पास नीचे क्या है, हमारे पास है sine theta into cos theta. अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ से हम इस लसप को तोड़ेंगे। जैसे हम लसप लेते हैं वैसे हम लसप को तोड़ भी सकते हैं। अब लसप को तोड़ना कैसे है वो समझो। जैसे ए प्लस बी है और नीचे है ए इंटू बी, तो जब मुझे लसप तोड़ना होगा तो ये ए बी जो है ए के नीचे भी आएगा और बी के नीचे भी आएगा, यानी कि ये बनेगा ए बटा A into B plus B बटा ए इंटू बी। ऐसे हम लसप को तोड़ते हैं। तो अब हमें लसप तोड़ना है तो हम क्या करेंगे, जो हमारा अगला स्टेप होगा वो क्या होगा, देखो यहाँ है एक, तो इसके नीचे क्या आएगा, sine theta into cos theta, फिर ये किसका निशान है, प्लस का, तो यहाँ प्लस आएगा। फिर इसके नीचे भी आएगा, यानी कि sine theta into cos theta बट्टा नीचे क्या आएगा, sine theta into cos theta. तो ये तो नीचे समान है तो इससे ये कट गया। जब पूरा कट जाता है तो कितना बचता है, एक बचता है। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, एक बटा sine theta into cos theta. अब देखो इसको क्या लिख सकते हैं, हम जानते हैं कि एक बटा साइन थीटा जो होता है वो होता है कॉसेक थीटा, ठीक है। इसी प्रकार एक बटा कॉस थीटा जो होता है वो होता है सेक थीटा। एक बटा साइन थीटा और इसके पास में इंटू एक लिखूँ तो एक बटा कॉस थीटा, ये मुझे मिल सकता है। तो इनको मैं क्या लिख सकता हूँ, sec theta into cosec theta. बात समझ में आई। तो अगला जो स्टेप है मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ cosec theta into sec theta, क्योंकि एक बट्टा साइन कॉसेक होता है और एक बट्टा कॉस सेक होता है। फिर यहाँ है प्लस का निशान, तो ये आ गया प्लस का निशान, और ये पूरा कट गया तो कितना बच गया, एक, और यही हमें सिद्ध करना था, है ना। देखो यहाँ पर हमारे पास प्रश्न जो है वो क्या है, one plus sec theta into cos theta, और उत्तर में हमारा क्या आया, उत्तर में हमारा आया cosec theta into sec theta plus एक। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, वन प्लस यानी एक को आगे लेके आ गया, इस सेक को आगे लेके आ जाता हूँ, sec theta into cosec theta, तो इसको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो इस प्रकार से हमारा क्या हो गया, आर एच एस बराबर एल एच एस हो गया। देखो जो चौथा प्रश्न है उसमें भी हमें सिद्ध करना है, तो सबसे पहले हम एल एच एस लेंगे। तो एल एच एस हमारा क्या है, वन प्लस सेक ए बट्टा सेक ए, और हम जानते हैं कि जब भी हमें प्रश्न में सेक ए दिया हो तो हमें इसको बदलना है वन अपॉन कॉस ए में। तो ये सूत्र हम यहाँ अप्लाई करेंगे। देखो यहाँ पर हमारे पास है वन प्लस सेक ए को हम क्या लिख सकते हैं, वन बट्टा कॉस ए लिख सकते हैं, इसके नीचे है बट्टा, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, वन अपॉन कॉस ए। अब क्योंकि ऊपर देखो यहाँ पर ये संख्या और ये संख्या बट्टे वाली है और इसमें प्लस, यानी कि इसको हमें जोड़ना है, इसका मतलब यहाँ ऊपर मुझे लसप लेना पड़ेगा। तो चलो लसप लेते हैं। तो हम क्या एक काम करते हैं, इसको बाद में लिखेंगे, ऊपर वाले वाले का हम पहले लसप ले लेते हैं। कैसे लेना, देखो यहाँ इसको मैं एक बट्टा एक लिख सकता हूँ, इस एक का कॉस से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस ए। अब क्रॉस गुणा करेंगे तो एक का कॉस ए से गुणा हो गया कॉस ए प्लस एक का एक से गुणा हो गया एक, तो ऊपर तो हमारा सॉल्व हो गया, नीचे क्या है बट्टा, तो ये आ गया बट्टा, और इसके नीचे क्या है एक बट्टा कॉस ए है। अब देखो ये कॉस ए और ये कॉस ए कट जाएगा, क्यों कट जाएगा, इस बट्टे की वजह से। अब इसको समझना, एक काम करते हैं, इसको हम भाग में बदल देते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आए। तो यहाँ पर देखो ये क्या है, कॉस ए है, फिर प्लस वन है बट्टा, यहाँ नीचे क्या है कॉस ए है। ये जो बड़ा बट्टा है इसको मैं भाग बना देता हूँ और इसके नीचे क्या है, इसके नीचे है एक बट्टा कॉस ए। अब इस भाग को हम किस में बदलेंगे, गुणे में बदलेंगे, तो ये हो जाएगा कॉस ए प्लस वन बट्टा नीचे है कॉस ए, ये हो गया भाग का गुणा, गुणा करेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी यहाँ पर ये कॉस ए ऊपर आ जाएगा और एक नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पर इस कॉस ए से ये कॉस ए कट जाएगा। अब देखो नीचे यहाँ हमारा एक बचा, तो एक का कोई मतलब होता नहीं है, इसको हटा दो। फाइनली हमारा क्या बचा, हमारा बचा कॉस ए प्लस एक, लेकिन हमारा उत्तर तो ये आ रहा है। अब ये हम कैसे लाएंगे, तो ये लाने के लिए हमें इस नीचे जो ये एक है इसका सहारा लेना ही पड़ेगा, यानी इसके नीचे क्या आ गया, बट्टा एक आ गया। और नीचे मुझे वन माइनस कॉस ए चाहिए, यानी कि अगर मैं यहाँ ऊपर नीचे वन माइनस कॉस ए का गुणा करूँ तो नीचे मुझे आराम से वन माइनस कॉस ए मिल जाएगा। अब नीचे अगर मैं इसका गुणा करूँगा तो ऊपर भी मुझे इसका गुणा करना पड़ेगा, ऐसा मैं कर सकता हूँ, है ना। अब ऊपर ऊपर गुणा करेंगे और नीचे का नीचे से गुणा करेंगे, तो नीचे इसका एक से गुणा करेंगे तो यही आएगा। और ऊपर देखो हमारे पास संख्या बन रही है, क्या बन रही है, तो देखो यहाँ पर जो कॉस ए प्लस वन है इसमें मैं एक को आगे ला सकता हूँ और कॉस ए को पीछे ले जा सकता हूँ, यानी इसको मैं एक प्लस कॉस ए भी लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ ना, क्योंकि दोनों प्लस के है, तो ऐसा हम कर सकते हैं। फिर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वन माइनस कॉस ए है, यानी ये हो रहा है A plus B into A minus B, तो इसको हम लिख सकते हैं A square minus B square, यानी एक का स्क्वायर माइनस कॉस का स्क्वायर, है ना। तो यहाँ पर ऊपर तो हमारा क्या मिल गया, ऊपर हमारा मिल गया one minus cos square A बट्टा नीचे इसका एक से गुणा करेंगे तो ये हो गया वन माइनस कॉस ए, लेकिन ऊपर तो मुझे साइन स्क्वायर चाहिए, तो यहाँ पर फॉर्मूला अप्लाई होगा। हम जानते हैं कि sine square A plus cos square A बराबर कितना होता है, एक होता है। अब मुझे ये वन माइनस कॉस स्क्वायर ए यहाँ से मिल सकता है, जब मैं कॉस को उधर भेजूंगा तो साइन स्क्वायर ए बराबर एक अपनी जगह पर, ये उधर गया तो माइनस का कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा, यानी इसकी जगह पर मैं ये लिख सकता हूँ। तो ऊपर मेरा क्या आ गया, ऊपर मेरा आ गया साइन स्क्वायर ए बट्टा वन माइनस कॉस ए, और यही हमारा क्या है, आर एच एस है, यानी हमने क्या कर दिया, एल एच एस बराबर आर एच एस कर दिया। ये सारा आपका रफ वर्क है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो। पांचवा प्रश्न हमें सिद्ध करना है, तो यहाँ पर पहले से मैंने एल एच एस ले लिया है। एल एच एस हमारा क्या है, cos A minus sine A plus one बट्टा cos A plus sine A minus one, और इससे हमें क्या लाना है, इससे हमें cosec A plus cot A लाना है। तो इसके लिए हमें यहाँ संकेत भी दिया है, और संकेत में देखो यहाँ एक सूत्र दिया है जो कि हमने पढ़ा है, है ना। और इस सूत्र में कॉसेक और कॉट हमें दिया है, इसका मतलब इस, इसकी सहायता से हमें कॉसेक और कॉट लाना है। तो कॉसेक और कॉट लाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पर बट्टे के ऊपर और नीचे दोनों जगह हम साइन ए का भाग दे दे तो हमें कॉसेक भी मिलेगा और कॉट भी मिलेगा। कैसे मिलेगा, तो देखो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, बट्टे के ऊपर नीचे साइन ए का भाग दे रहा हूँ। ऐसा हम कर सकते हैं क्योंकि साइन ए बट्टा साइन ए दोनों तरफ हम भाग देंगे तो वापस कटेगा और उत्तर क्या आएगा, एक, है ना। यानी ऊपर नीचे हम साइन ए का भाग दे सकते हैं। तो यहाँ पर जब मैं साइन का भाग दूंगा तो कॉस ए बट्टा नीचे आएगा साइन ए, है ना। फिर माइनस साइन ए में भी हम साइन ए का भाग देंगे तो ये हो गया साइन ए बट्टा साइन ए, फिर प्लस एक में भी हम साइन का भाग देंगे तो ये हो गया एक बट्टा साइन ए, फिर नीचे हमारा क्या है, बट्टा है, ये आ गया बट्टा, नीचे भी हम साइन का भाग देंगे तो ये हो जाएगा कॉस ए बट्टा साइन ए, फिर प्लस साइन ए बट्टा साइन ए, फिर माइनस एक बट्टा साइन ए। यानी हमने क्या करा, ऊपर और नीचे साइन ए का भाग दे दिया। तो जब भाग देंगे तो सभी पदों में साइन ए का भाग देना है, ठीक है। अब देखो यहाँ ऊपर नीचे साइन ए से साइन ए कैंसिल हो गया, यहाँ भी साइन ए से साइन ए कैंसिल हो गया, तो जब दोनों ऊपर नीचे कैंसिल हो जाते हैं तो हमारा कितना बचता है, एक बचता है। और यहाँ देखो कॉस ए बट्टा साइन ए, ये किसका फॉर्मूला है, तो हम जानते हैं कि कॉट ए बराबर कॉस ए बट्टा साइन ए होता है। तो इसकी जगह मैं ये लिख सकता हूँ, तो यहाँ पर ऊपर आ गया कॉट ए, ठीक है, माइनस ये दोनों कट गए तो यहाँ पर कितना बचा, एक बचा, प्लस एक बट्टा साइन ए। हम जानते हैं कि जो कॉसेक ए होता है वो एक बट्टा साइन ए होता है, है ना। तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉसेक ए लिख सकता हूँ। फिर नीचे बट्टा आ जाएगा, यहाँ पर वापस क्या आ जाएगा, कॉट ए आ जाएगा, प्लस दोनों कट गए तो एक आ जाएगा, माइनस एक बट्टा साइन ए का मतलब क्या होता है, कॉसेक ए होता है। अब हम एक काम करेंगे, ये जो माइनस एक है वो मैं इधर लेके आ जाता हूँ, इस कॉसेक ए को इसके पास लेके आ जाऊँ। ऐसा करने से क्या होगा, देखो तो यहाँ पर मुझे क्या करना है कि ये जो कॉट ए है, है ना, इसके पास ये ला रहा हूँ, प्लस कॉसेक ए, और ये माइनस एक पीछे ले जा रहा हूँ, फिर नीचे आ गया बट्टा, ये क्या हो गया, कॉट ए प्लस एक माइनस कॉसेक ए। अब वापस आर एच एस को देखो, हमें क्या चाहिए, हमें cosec A plus cot A चाहिए, यानी यहाँ पर cosec A plus cot A सिर्फ यही चाहिए और बाकी सबको हटाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो ये एक है, है ना, यहाँ पर ये जो एक है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, तो देखो हमने ऊपर एक संकेत पढ़ा है, इस संकेत में मुझे एक चाहिए, है ना, तो ये एक यहीं रहेगा और इस कॉट स्क्वायर ए को उधर भेजूंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, देखो यहाँ पर समझना, इस कॉट स्क्वायर ए को उधर भेज रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे क्या दिया है, यहाँ मुझे दिया है कॉसेक स्क्वायर ए बराबर एक प्लस कॉट स्क्वायर ए। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक को यहीं रखूँगा, उसको उधर भेजूंगा, तो कॉसेक स्क्वायर ए ये इधर आएगा तो माइनस का कॉट स्क्वायर ए हो जाएगा और बराबर में एक आ जाएगा, यानी एक की जगह पर मैं ये लिख सकता हूँ। बात समझ में आई? और ये चीज़ मैंने इस सूत्र से लाई है, तो चलो ये करके देखते हैं क्या होता है इससे। तो ये हो गया हमारे पास cot A plus cosec A और माइनस एक की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, एक की जगह मैं लिख सकता हूँ Cosec square A minus cot square A, ये एक की जगह हम लिख सकते हैं। अब ऐसा करने से क्या होगा, देखो यहाँ पर एक cosec square A minus cot square A, क्या यहाँ पर सर्वसमिका नहीं दिख रही है आपको, A square A minus B square A, इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, A plus B into A minus B लिख सकते हैं, है ना। तो चलो ये सर्वसमिका यहाँ यूज करेंगे और नीचे हमारा क्या है, नीचे हमारा है कॉट ए प्लस एक माइनस कॉसेक ए, ठीक है। चलो अब ऊपर देखो क्या है, ऊपर है cot A plus cosec A minus, इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, इसकी जगह मुझे एक बार जोड़ना है और एक बार घटाना है, यानी A plus B into A minus B, यानी ये हो गया cosec A minus cot A. और नीचे हमारा क्या आ जाएगा, नीचे हमारा है कॉट ए प्लस एक माइनस कॉसेक ए, ये मुझे हटाना है। तो अब ये अपना आसानी से हट जाएगा। कैसे हटेगा देखो, यहाँ पर cot A plus cosec A है, यहाँ पर भी cot A plus cosec A है, क्योंकि प्लस का निशान है तो इधर उधर हम कर सकते हैं, यानी ये चीज़ और ये चीज़ दोनों समान है, तो ये हम कॉमन ले सकते हैं। क्यों कॉमन ले सकते हैं, क्योंकि ये दोनों गुणे में है, इसलिए इसको कॉमन लिया जा सकता है। तो अगर मैं इसको कॉमन ले लेता हूँ cosec A plus cot A को, है ना, तो ये कॉमन आ गया, तो ये पूरा कॉमन आ गया, तो अंदर कितना बचा, एक माइनस, ये कॉमन आ गया तो अंदर क्या बचा, अंदर बचा cosec A plus cot A. अब आप कहोगे सर आपने ये प्लस कैसे कर दिया, तो ध्यान से समझना, आगे समझाता हूँ इसको मैं। नीचे हमारा क्या चल रहा है, कॉट ए प्लस एक माइनस कॉसेक ए। अब देखो यहाँ पर ये प्लस कैसे हुआ, तो जब हमने cot A plus cosec A common लिया है ना, तो यहाँ से तो ये कॉमन आ गया, पूरा कॉमन आ गया, तो अंदर बचा एक, फिर यहाँ माइनस था, यहाँ पर माइनस था, और ये बाहर आ गया तो अंदर ये बचा, तो ये पूरा ब्रैकेट था, मैंने ब्रैकेट ओपन कर दिया, तो जैसे ही ब्रैकेट ओपन किया तो ये माइनस इंटू माइनस यहाँ क्या हो गया, प्लस हो गया। और अगर आपने यहाँ प्लस नहीं किया तो गड़बड़ हो जाएगा। बात समझ में आ गई। अब देखो ऊपर और नीचे एक minus cosec A plus cot A, और नीचे भी हमारा क्या है, एक फिर minus cosec A plus cot A, यानी ऊपर और नीचे ये दोनों बराबर है। यहाँ पर देखो ये एक प्लस का है, यहाँ पर भी एक प्लस का है, कॉसेक ए माइनस का है, यहाँ पर भी कॉसेक ए माइनस का है, कॉट ए प्लस का है तो यहाँ पर भी ये कॉट ए प्लस का है, यानी ऊपर नीचे दोनों समान है, तो ये दोनों ऊपर नीचे कट जाएंगे क्योंकि हमारी संख्या गुणे में आ चुकी है। तो ऊपर नीचे कट गया तो अब मेरे पास क्या बचा नीचे, मेरे पास बचा cosec A plus cot A, और यही हमें लाना था, यानी कि हमने क्या कर दिया, एल एच एस बराबर आर एच एस कर दिया।
ठीक है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। प्रश्न छः में भी हमें बायां पक्ष और दायां पक्ष दे रखा है, तो यहाँ पर हम बायां पक्ष लेंगे यानी कि एल एच एस लेंगे। एल एच एस हमारा क्या है, वन प्लस साइन ए बट्टा वन माइनस साइन ए। और यहाँ पर देखो रूट लगा हुआ है, है ना, तो रूट लगा हुआ हो और ऐसा प्रश्न आए, ऐसा प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। और इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें परिमेयीकरण करना है। ठीक है, परिमेयीकरण करना है। हमने पढ़ा है कि जब भी नीचे हर हमारा रूट में हो, वैसे तो पूरी संख्या रूट में, लेकिन नीचे वाला अगर रूट में हो तो उसको हटाने के लिए हम हमेशा क्या करते हैं, परिमेयकरण करते हैं। तो इसका परिमेयकरण करने के लिए मैंने बताया था, नीचे है वन माइनस साइन ए, तो इसका गुणा इसके उल्टे से यानी कि वन प्लस साइन ए से हम करेंगे। ठीक है, और अगर हम नीचे गुणा कर रहे हैं तो हमें ऊपर भी करना पड़ेगा वन प्लस साइन ए, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तीन नंबर का प्रश्न आएगा इसमें। अब यहाँ पर देखो नीचे हमारा फॉर्मूला बन गया, हम जानते हैं कि a plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square होता है। तो यहाँ पर देखो ये हमारा ए हो गया, ये बी हो गया, ये ए और ये बी, यानी A minus B into A plus B, तो इसको हम A square minus B square लिख सकते हैं। तो ए हमारा एक हो गया और बी हमारा साइन ए हो गया। तो अगला स्टेप क्या होगा, देखो ऊपर गुणा करेंगे तो देखो one plus sine A into one plus sine A, तो इसका इसी से गुणा हो रहा है, इसलिए ये हो गया वन प्लस साइन ए का वर्ग, ठीक है, बट्टा नीचे इसका सर्वसमिका का प्रयोग करेंगे तो ये होगा A square minus B square, यानी एक का स्क्वायर माइनस बी हमारा क्या है साइन, तो साइन स्क्वायर ए, ठीक है। अब, अब देखो one minus sine square A को हम क्या लिख सकते हैं, तो हमने सूत्र पढ़ा है sine square A plus cos square A बराबर एक होता है। तो यहाँ साइन को अगर उधर भेजेंगे तो कॉस स्क्वायर ए बराबर one minus sine square A हो जाएगा, यानी इसकी जगह मैं कॉस स्क्वायर ए लिख सकता हूँ। तो ऊपर तो देखो हमारा क्या आ गया, ऊपर हमारा आ गया वन प्लस साइन ए और इसका वर्ग बट्टा नीचे हमारा क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा कॉस स्क्वायर ए। अब आगे देखो इसको, अब देखो यहाँ पर ये पूरी एक संख्या है और ऊपर वर्ग है, तो वर्ग से वर्गमूल हटेगा, है ना। तो ऊपर तो हमारा वर्गमूल हट गया और नीचे भी देखो ये संख्या हमारी वर्ग में है और ऊपर इस पर वर्गमूल है, तो ये भी वर्ग से वर्गमूल हट जाएगा। तो यहाँ कुल मिला कि ये पूरा वर्गमूल हट जाएगा, तो ऊपर हमारा बच गया वन प्लस साइन ए, है ना, बट्टा नीचे हमारा बच गया कॉस ए, क्योंकि यहाँ पर वर्ग से वर्गमूल हट गया, नीचे भी वर्ग से वर्गमूल हट गया, यानी पूरा वर्गमूल हट गया।
अब यहाँ पर हमें क्या चाहिए, हमें सेक ए और टेन ए चाहिए, तो ये चीज़ हम ला सकते हैं। कैसे ला सकते हैं, तो देखो नीचे क्या है, कॉस है, ऊपर क्या है, एक है, तो एक बट्टा कॉस ए क्या होता है, सेक ए होता है, है ना। और यहाँ साइन है, नीचे कॉस है, तो साइन ए बट्टा कॉस ए क्या होता है, टेन ए होता है। तो इसका मतलब हम यहाँ से लसप को तोड़ेंगे, और जब लसप को तोड़ेंगे तो एक के नीचे भी कॉस आएगा और साइन के नीचे भी कॉस आएगा। तो यहाँ से हम लसप को तोड़ेंगे तो एक के नीचे भी कॉस ए आएगा प्लस साइन के नीचे भी कॉस ए आएगा। वापस लसप लेंगे तो यही मिलेगा। बात समझ में आई। अब यहाँ एक बटा कॉस ए को हम क्या लिख सकते हैं, सेक ए, और साइन बटा कॉस को हम क्या लिख सकते हैं, टेन ए, और यही हमें सिद्ध करना था। तो ये हो गया हमारा एल एच एस बराबर आर एच एस। अब देखो प्रश्न सात है, sine theta minus two sine cube theta upon two cos cube theta minus cos theta बराबर टेन थीटा। तो यहाँ पर हम एल एच एस लेंगे और आर एच एस लेके आएंगे। तो एल एच एस हमारा क्या है, एल एच एस है sine theta minus two into sine cube theta बटा दो इंटू कॉस की घात तीन थीटा माइनस कॉस थीटा। अब यहाँ पर प्रश्न जो है वो साइन थीटा कॉस थीटा में है, इसलिए हम कोई भी सूत्र नहीं लगाएंगे। और यहाँ पर पहले से लसप लिया है तो लसप लेने की भी ज़रूरत नहीं है। तो अब लसप लेने के बाद का काम होता है कॉमन लेना। तो अब यहाँ पर देखो, यहाँ साइन थीटा है, यहाँ साइन की घात तीन थीटा है, तो ऊपर भी कॉमन आ रहा है, यहाँ कॉस की घात तीन थीटा है और यहाँ कॉस थीटा है, तो यहाँ भी कॉस थीटा कॉमन आ रहा है। तो ऊपर देखो दोनों में साइन है, तो मैं साइन थीटा क्या कर रहा हूँ, कॉमन ले रहा हूँ। तो यहाँ से साइन थीटा पूरा कॉमन आ गया, तो अंदर एक बचा माइनस, यहाँ है दो इंटू साइन थीटा एक बार आ गया। साइन क्यूब थीटा का मतलब होता है sine theta into sine theta into sine theta. तो एक साइन बाहर आ गया तो अंदर दो साइन बचे, यानी कि साइन स्क्वायर थीटा अंदर बचा, ठीक है, बट्टा। इसी प्रकार देखो यहाँ पर कॉस कॉमन आ रहा है, तो कॉस थीटा मैंने बाहर ले लिया, तो ये यहाँ से कॉस थीटा बाहर आ, तो यहाँ दो बचा, दो इंटू यहाँ से एक बाहर गया तो अंदर बचा कॉस स्क्वायर थीटा माइनस ये पूरा बाहर आ गया तो अंदर एक बचा। अब देखो हमें टेन थीटा लाना है। टेन थीटा का मतलब होता है साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा, ये चीज़ हमें लानी है और ये चीज़ हम ला सकते हैं। कैसे ला सकते हैं, तो देखो यहाँ पर पहले से साइन थीटा बट्टा नीचे कॉस थीटा है, यानी कि इन दोनों कोष्टकों को मुझे हटाना है। तो इन दोनों कोष्टकों को हटाने के लिए मुझे एक जैसा बनाना पड़ेगा दोनों को। तो हम एक काम करते हैं, ये जो नीचे हमारे कॉस स्क्वायर थीटा माइनस एक है, इसको ऊपर वाला बनाने की कोशिश करते हैं। तो कॉस को साइन बनाने के लिए यहाँ पर हमें एक सूत्र का प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर देखो स्क्वायर आ चुका है। तो यहाँ हम एक सूत्र लगा सकते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा plus cos square theta बराबर एक होता है। अब मुझे कॉस स्क्वायर की जगह पर रखना है मान, तो साइन को हम उधर भेजेंगे, तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर एक अपनी जगह पर, ये उधर गया तो माइनस का साइन स्क्वायर थीटा हो गया, यानी इसकी जगह पर मैं ये रख सकता हूँ। तो नीचे हम ये रख देते हैं। तो देखो यहाँ पर पहले से sine theta into one minus two sine square theta बट्टा यहाँ पर है कॉस थीटा इंटू, यहाँ पर मुझे क्या करना है, ये जो कॉस स्क्वायर थीटा है इसकी जगह मुझे ये पूरा रखना है, यानी कि यहाँ पर मैं बड़े ब्रैकेट का प्रयोग करूँगा और इसकी जगह पर है ना कॉस स्क्वायर थीटा की जगह पर मैं one minus sine square theta रखूँगा। इसकी जगह मैंने ये रखा और इसको मैंने कोष्टक में डाल दिया। फिर आगे है माइनस का एक। अब देखो, अब इस कोष्टक को हम खोल देते हैं, यानी दो का गुणा एक से भी होगा, दो का गुणा साइन स्क्वायर थीटा से भी होगा। तो ऊपर तो हमारा है sine theta into one minus two sine square theta बट्टा नीचे हमारा है कॉस थीटा इंटू यहाँ पर दो का गुणा एक से करेंगे तो दो माइनस साइन स्क्वायर से दो का गुणा करेंगे तो दो इंटू साइन स्क्वायर थीटा और आगे है माइनस का एक। यानी कि अब हमें क्या मिला, अब हमें मिला sine theta into one minus two sine square theta बट्टा नीचे है कॉस थीटा इंटू, यहाँ पर देखो ये प्लस का दो है और ये माइनस का एक है, दो में से एक घटाएंगे तो प्लस का एक बचेगा, तो ये बच गया प्लस का एक और आगे क्या है minus two sine square theta, यानी ऊपर नीचे एक जैसी चीज़ हमको मिल गई, तो ऊपर ये पूरा कट जाएगा। अब हमारे पास फाइनल बचा साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा, साइन बट्टा कॉस क्या होता है टेन थीटा होता है। तो ये हो गया हमारा एल एच एस बराबर आर एच एस। आठवें प्रश्न में भी देखो यहाँ पर बराबर के इस साइड में ये हमारा एल एच एस हो गया और ये आर एच एस हो गया। तो पहले हम एल एच एस ले लेते हैं। एल एच एस क्या है, एल एच एस है sine A plus cosec A का वर्ग plus cos A plus sec A का वर्ग, ठीक है। यानी कि यहाँ पर हमें सर्वसमिका का यूज़ करना है। किसका यूज करना है, सर्वसमिका, क्योंकि यहाँ पर देखो यहाँ a प्लस बी की घात दो है और इसका सर्वसमिका क्या होती है, ए स्क्वायर प्लस दो into A B plus B square. तो पहले इन दोनों में इस सूत्र का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो चलो सूत्र का प्रयोग करते हैं। तो ये हो गया हमारा ए, यानी ए स्क्वायर यानी साइन स्क्वायर ए प्लस दो इंटू दो इंटू ए इंटू बी, यानी कि ए हमारा हो गया साइन ए और बी हमारा हो गया कॉसेक ए, फिर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि कॉसेक ए का स्क्वायर, है ना। फिर आगे क्या है प्लस, तो यहाँ आ जाएगा प्लस। इसको भी हम सूत्र से ओपन करेंगे तो ये हो गया कॉस स्क्वायर ए प्लस दो into cos A into sec A plus ये हो जाएगा सेक स्क्वायर ए, है ना, ये हो गया सेक स्क्वायर ए। अब हमें क्या करना है, हमें हमने बहुत सारे सूत्र पढ़े हैं, तो देखो हमने कौन कौन से सूत्र पढ़े। एक सूत्र पढ़ा हमने कि जो साइन ए होता है वो होता है एक बटा कॉसेक ए, है ना। तो यहाँ पर ये कॉसेक ए भाग में है, जब उस इधर जाएगा तो वो किसमें आएगा, गुणे में। तो साइन ए इंटू ये उधर जाएगा तो गुणे में आएगा, यानी कि ये हो जाएगा कॉसेक ए बराबर कितना आएगा एक। तो यहाँ पर देखो sine A into cosec A, इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, एक लिख सकता हूँ। इसी प्रकार हमने एक सूत्र पढ़ा था कॉस ए बराबर होता है एक बटा सेक ए, है ना। तो ये भी भाग में है, उधर गुणे में जाएगा, तो ये हो जाएगा cos A into sec A बराबर एक। तो इसकी जगह भाई मैं एक लिख सकता हूँ, यानी यहाँ पर भी हमारा एक आ जाएगा और ये दो गुणे में है। तो चलो पहले हम इनकी जगह पर एक लिख देते हैं, है ना। तो यहाँ पर हमारे क्या मिल गया, हमें यहाँ मिल गया साइन स्क्वायर ए प्लस दो और यहाँ इंटू ये पूरा कितना हो गया एक, तो यहाँ दो इंटू एक हो जाएगा प्लस ये है cosec square A plus cos square A plus यहाँ है दो इंटू इस पूरे की जगह आ जाएगा एक प्लस आगे हमारा पास है सेक स्क्वायर ए। अब देखो यहाँ है साइन स्क्वायर ए और यहाँ है प्लस कॉस स्क्वायर ए, तो इसका सूत्र भी हम जानते हैं sine square A plus cos square A बराबर क्या होता है, एक होता है। तो मैं अब इसके पास में इसको लेके आ जाता हूँ, ठीक है। तो अगला स्टेप हमारा क्या हो गया, sine square A plus cos square A, दो का एक से गुणा होकर हो जाएगा दो, प्लस ये हो गया कॉसेक स्क्वायर ए प्लस ये हो जाएगा दो इंटू एक, एक सॉरी दो, दो का गुणा एक से करेंगे तो दो हो जाएगा, प्लस ये हो गया सेक स्क्वायर ए। अब देखो sine square A plus cos square A का मान कितना होता है एक, तो इस पूरे की जगह हमारा आ गया एक, ठीक है। फिर प्लस दो प्लस यहाँ पर देखो यहाँ पर है सेक स्क्वायर ए और यहाँ दो और है, हमें सात चाहिए, तो दो और दो चार, चार और एक पाँच, अभी पाँच ही हुआ है, हमें दो और लाना है, तो अब दो कहाँ से लाऊं। तो यहाँ पर जो ये कॉसेक स्क्वायर और सेक स्क्वायर ए है, इनके सूत्र भी हम जानते हैं। देखो हम जानते हैं one plus cot square A जो होता है वो होता है कॉसेक स्क्वायर ए, है ना, और one plus tan square A जो होता है वो होता है सेक स्क्वायर ए। ये सारे सूत्र सूत्र जो है मैं बता चुका हूँ, है ना। तो यहाँ से एक और एक दो हमें और मिल जाएगा, तो ये सात हो जाएगा जुड़ के। तो अब इनकी जगह पर हम ये लिखेंगे, तो यहाँ पर क्या हुआ देखो, ये एक हो गया प्लस दो हो गया, और इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ one plus cot square A, फिर आगे प्लस दो प्लस यहाँ सेक स्क्वायर की जगह मैं लिख सकता हूँ one plus tan square A. अब देखो क्या हो रहा है, अब यहाँ दो और एक तीन और एक चार, चार और दो छः, छः और एक सात, ये जुड़कर हो गया सात, प्लस हमें चाहिए टेन स्क्वायर ए, तो चलो इसको आगे ले लो, टेन स्क्वायर ए, ठीक है, प्लस आगे ये क्या आ जाएगा कॉट स्क्वायर ए। तो इस प्रकार से ये हमारा क्या हो गया, एल एच एस बराबर आर एच एस हो गया। अब देखो ये जो नाइन्थ क्वेश्चन है इसमें हमें एल एच एस और आर एच एस दोनों सिद्ध करने पड़ेंगे, है ना। तो सबसे पहले मैं एल एच एस ले रहा हूँ, तो यहाँ पर लिखेंगे एल एच एस लेने पर, और एल एच एस हमारा क्या है, एल एच एस है cosec A minus sine A into sec A minus cos A. और मैंने कहा था साइन और कॉस को तो हम सूत्र से नहीं बदलते, लेकिन कॉसेक और सेक ओ ए है तो हमें सूत्र लगाने चाहिए। तो यहाँ पर हम जानते हैं कॉसेक ए को हम एक बट्टा साइन ए लिख सकते हैं, और ये हो गया साइन ए, तो इसके नीचे हम बट्टा एक लगा सक-, लगा देते हैं। इसको हम एक बट्टा कॉस ए लिख सकते हैं और कॉस ए के नीचे हम बट्टा एक लिख देते हैं। अब यहाँ पर इन दोनों का हम लेंगे लसप, है ना। तो देखो लसप कैसे लेना, साइन का एक से गुणा हो गया साइन ए, अब क्रॉस गुणा करेंगे तो एक का एक से गुणा एक, साइन का साइन से गुणा साइन स्क्वायर ए, कॉस का एक से गुणा हो गया कॉस ए, क्रॉस गुणा करेंगे तो एक का एक से गुणा एक, कॉस का कॉस के गुणा कॉस स्क्वायर ए। अब हम जानते हैं कि जब भी हम एक में से साइन को घटाते हैं या एक में से कॉस के वर्ग को घटाते हैं तो हमारा सूत्र दिमाग में आता है कि sine square A plus cos square A बराबर होता है एक। अब जब ये उधर जाएगा तो हमें ये मिलेगा और जब ये उधर जाएगा तो हमें ये मिलेगा, यानी one minus sine square A को मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉस स्क्वायर ए लिख सकता हूँ, और बट्टा नीचे है साइन ए, फिर यहाँ into one minus cos square A को मैं साइन स्क्वायर ए लिख सकता हूँ और बट्टा नीचे हमारा है कॉस ए। अब देखो यहाँ कॉस दो है, नीचे कॉस एक है, तो इससे कॉस कट गया, यहाँ पर दो साइन है तो एक साइन ऊपर नीचे कट गया, यानी अब हमारे पास finally cos A into sine A बचा है, cos A into sine A बचा है। अब इसको मैं और आगे सॉल्व नहीं कर सकता, इसलिए ये हो गया हमारा समीकरण नंबर एक। अब हम आर एच एस लेंगे और यहाँ पर भी cos A into sine A बनाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखो हम क्या लेंगे, अब आर एच एस लेंगे, तो यहाँ लिखेंगे आर एच एस लेने पर।
और आर एच एस हमारा क्या है, आर एच एस है वन बट्टा tan A plus cot A. तो इनको हम साइन और कॉस में बदल देंगे। तो इनके सूत्र अब तक हमें याद हो गए होंगे। टेन ए को हम लिख सकते हैं साइन ए बट्टा कॉस ए प्लस कॉट को हम लिख सकते हैं कॉस ए बट्टा साइन ए। नीचे दोनों के हम क्या लेंगे, लसप लेंगे, क्योंकि ये बट्टे वाली संख्या है। तो ऊपर तो एक है और इनका लसप हमें लेना है, तो कॉस और साइन का गुणा कर देंगे तो ये हो गया sine A into cos A. आप cos A into sine A भी लिख सकते हो, है ना। फिर इनका क्रॉस गुणा करेंगे तो साइन का साइन से गुणा हो गया sine square A plus cos का कॉस से गुणा हो गया कॉस स्क्वायर ए। और इसकी जगह हम एक लिख सकते हैं क्योंकि sine square A plus cos square A क्या होता है, एक होता है। तो ये हो गया एक बट्टा नीचे भी कितना आ गया एक बट्टा नीचे आ गया sine A into cos A, है ना। अब क्या होगा, जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये साइन ए कॉस ए ऊपर आ जाएगा, है ना। यानी फाइनली हमें क्या मिल जाएगा, फाइनली हमें यहाँ मिल जाएगा sine A into cos A. ये हो जाएगी हमारी समीकरण नंबर दो। समीकरण एक और दो दोनों क्या हो गई, बराबर हो गई, इसलिए हम कहेंगे एल एच एस बराबर आर एच एस। तो जल्दी से इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। एक यहाँ पर आपको शायद समझ में नहीं आया हो तो ये मैं आपको समझा देता हूँ। देखो यहाँ पर क्या है, एक बट्टा, फिर यहाँ पर ये सारा हमने सॉल्व किया है ना। तो यहाँ एक के नीचे मैं भाग का निशान अगर लगाऊं, यानी एक भाग करूँ, तो ये नीचे हमारा क्या है, नीचे हमारा है एक बट्टा sine A into cos A, है ना। तो जब इसको इंटू में बदलूंगा तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी sine A into cos A ऊपर और एक नीचे। तो यहाँ पर एक का कोई मतलब है नहीं, यानी हमारा लास्ट उत्तर यही आएगा। बात समझ में आई? तो यहाँ पर अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैंने समझा दिया है। अब देखो जो प्रश्न दस है इसमें दो बराबर के निशान है, यानी पहले हमें ये एल एच एस लेके ये सिद्ध करना है, फिर दूसरी बार हमें ये लेके ये सिद्ध करना है। अब इन दोनों में से कोई भी पहले हम सिद्ध कर सकते हैं। तो चलो पहले हम एल एच एस ले लेते हैं, और एल एच एस हमारा क्या है, one plus tan square A बट्टा one plus cot square A. तो हम क्या करेंगे, पहले इस टेन स्क्वायर, यहाँ पर देखो सूत्र लग रहा है सीधा, हम जानते हैं one plus tan square A बराबर होता है सेक स्क्वायर ए, है ना, और one plus cot square A बराबर होता है कोसेक स्क्वायर ए। तो सीधा सीधा इसकी जगह ये लिखेंगे और इसकी जगह ये लिखेंगे, क्योंकि ये सूत्र है, है ना। तो one plus tan square A की जगह मैं लिख दूंगा सेक स्क्वायर ए बटा वन प्लस कॉट स्क्वायर की जगह मैं लिख दूंगा कोसेक स्क्वायर ए।
है ना। लेकिन मुझे अभी तो ये और ये चाहिए, तो अब ये कैसे लाएं? तो हम जानते हैं कि सेक और कॉसेक को हम इनके साइन और कॉस में बदल सकते हैं, यानी कि यहाँ पर है सेक ए, तो इसको मैं लिख सकता हूँ एक बट्टा कॉस ए, और कॉसेक ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, कॉसेक ए को मैं लिख सकता हूँ एक बट्टा साइन ए। तो चलो इनको बदलते हैं। देखो यहाँ पर वर्ग है, इसका भी ध्यान रखना। तो जब मैं इसको कॉस में बदलूंगा तो ये हो जाएगा एक बट्टा कॉस स्क्वायर ए, क्योंकि इसके ऊपर वर्ग है। फिर यहाँ पर ये बट्टा लगेगा और इसको मैं लिख सकता हूँ एक बट्टा साइन स्क्वायर ए, है ना। तो जब इसको मैं भाग में बदलूंगा तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर सीधा मैं क्या कर रहा हूँ, भाग को गुणे में बदल रहा हूँ और गुणे से इसको सीधा उल्टा कर रहा हूँ। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि एक बट्टा कॉस स्क्वायर ए इंटू, ये उल्टा हो जाएगा, यानी साइन स्क्वायर ए बट्टा एक नीचे। तो यहाँ पर देखो साइन स्क्वायर ए बट्टा नीचे कॉस स्क्वायर ए, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ इसका एक से गुणा होगा तो साइन स्क्वायर ए बट्टा इसका एक से गुणा होगा तो कॉस स्क्वायर ए। देखो साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है। तो यहाँ पर दोनों में वर्ग है, तो ये यहाँ पर जब दोनों में वर्ग है तो ये क्या आ जाएगा, टेन स्क्वायर ए आ जाएगा। तो एक चीज़ तो हमारी सिद्ध हो गई है ना, कि यहाँ पर मुझे टेन स्क्वायर ए मिल गया, यानी कि यहाँ पर मैं एल एच एस लेके आर एच एस लेके आ गया, ठीक है। अब देखो हम ये वाला एल एच एस लेंगे और ये आर एच एस लेके आएंगे, है ना। तो अब की बार जो हमारा एल एच एस है वो एल एच एस क्या हो गया, वो हो गया one minus tan A upon one minus cot A और उसके ऊपर घात दो। अब टेन और कॉट को हम साइन और कॉस में बदलेंगे तो इनके सूत्र क्या हो जाएंगे, वन माइनस साइन ए बट्टा कॉस ए, फिर नीचे बट्टा कॉट को हम क्या लिख सकते हैं, वन माइनस कॉस ए बट्टा साइन ए, और इनके ऊपर क्या चल रहा है, ऊपर वर्ग चल रहा है, ठीक है। इनके ऊपर क्या चल रहा है, वर्ग चल रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इनका लसप लेंगे। लसप कैसे लेना है देखो वो भी समझ जाओ। यहाँ पर हम एक बटा एक लिख सकते हैं, तो यहाँ कॉस का एक से गुणा करेंगे तो नीचे आएगा कॉस ए, है ना, और यहाँ क्रॉस गुणा करेंगे तो ये हो गया cos A minus sine A, है ना। फिर यहाँ आएगा बट्टा, तो ये आ गया बट्टा। अब इसका लसप लेंगे तो एक का साइन से गुणा हो गया साइन ए, और अब क्रॉस गुणा करेंगे तो एक का साइन से गुणा साइन ए माइनस एक का कॉस से गुणा कॉस ए, ठीक है। और ऊपर हमारा क्या चल रहा है, वर्ग चल रहा है। अब क्या करना है, तो देखो यहाँ पर ये जो बट्टा है ये भाग है, इसको मैं अगर इंटू करूँगा, भाग को इंटू बनाऊंगा तो ये हमारा उल्टा हो जाएगा, यानी साइन ऊपर और ये नीचे आ जाएगा। बात समझ में आ गई। तो इसको मैं सीधा कर देता हूँ, ये हो गया cos A minus sine A बट्टा नीचे हमारा चल रहा है कॉस ए, और इस भाग को मैंने इंटू बनाया तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी कि साइन ए ऊपर और नीचे आ जाएगा sine A minus cos A, और यहाँ पर ऊपर क्या चल रहा है, वर्ग चल रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ cos A minus sine A और नीचे sine A minus cos A. अगर मुझे इसको कट कट करना है, ऊपर नीचे कट करना है, तो इसको नीचे उल्टा करना पड़ेगा या फिर इसको उल्टा करना पड़ेगा। इसको उल्टा करने के लिए मुझे माइनस कॉमन लेना पड़ेगा, ये चीज़ मैंने पहले बताई थी। यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, देखो ध्यान से समझना, यहाँ से माइनस कॉमन लूँगा तो जैसे ही माइनस कॉमन लूँगा तो यहाँ पर ये sine A minus cos A हो जाएगा, यानी ये उल्टा हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर नीचे बट्टा चल रहा है कॉस ए, फिर इंटू यहाँ है साइन ए बट्टा नीचे चल रहा है sine A minus cos A, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ऊपर और नीचे ये दोनों आ गए गुणे में, तो ये कट हो जाएंगे, है ना, और ये कट हो जाएंगे तो ऊपर अब हमारे पास क्या बचा, अब देखो यहाँ पर माइनस भी है, माइनस बचा, ऊपर हमारे पास है साइन ए बट्टा नीचे है कॉस ए, और यहाँ वर्ग चल रहा है, है ना। साइन ए बट्टा कॉस ए क्या होता है, ये होता है माइनस का टेन ए, साइन बट्टा कॉस क्या होता है, टेन ए होता है। अब यहाँ हमें इसका स्क्वायर करना है, देखो माइनस का स्क्वायर करते हैं तो वो प्लस हो जाता है, है ना, इसको समझो। यहाँ स्क्वायर का मतलब इसका गुणा इसी से, यानी माइनस टेन ए का गुणा माइनस टेन ए से, तो minus into minus plus tan into tan tan square A, यानी यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा टेन स्क्वायर ए, और यही तो हमें प्रूफ करना था, तो ये हो गया एल एच एस बराबर आर एच एस। तो चलो चलो जल्दी से इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो, और अगर मेरे वीडियोज आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों को शेयर करना है। Thank you.